Hey guys, what's up, कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम कर रहे हैं fast track taxation for CA intermediate May 23 और आज इसका 43rd session है। हम लोग जीएसटी कर रहे हैं और जीएसटी में हमारा Composition Levy वाला चैप्टर हम लोग आज करने जा रहे हैं। आपके अगर स्टडी मटेरियल में आप लोग देखोगे तो चार्ज ऑफ जीएसटी और Composition Levy को एक ही चैप्टर में मर्ज करके दिया हुआ है, लेकिन मैंने उसके दो अलग-अलग चैप्टर्स बनाए हैं। चार्ज ऑफ जीएसटी अलग है और Composition Levy अलग है, ठीक है। अ, ऐसे ही बस, और कोई खास रीजन नहीं है उसका। It just divided the topics into two chapters, not, not a big deal, right. तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, आप लोग मेरे बारे में थोड़ा सा यहाँ पर ये पढ़ सकते हो। अ, ये मेरा शेड्यूल है। रोज रात को 9 बजे हम लोग यहाँ पर Unacademy CA यूट्यूब चैनल पर Fast Track Taxation वाली क्लासेस रखते हैं और नवंबर 23 के लिए unacademy प्लस पर एकाग्रता बैच चल रहा है, जिसमें मैं दोपहर को 12 बजे से लेकर 2 बजे तक लाइव आकर आप लोगों को पढ़ाता हूँ, मंडेज टू सैटरडेज। मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक Strategy Session लिया था, अ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें मैंने सब बताया कि कैसे पढ़ना है, कैसे रिवीजन करना चाहिए, सिंगल ग्रुप के लिए अपीयर करना चाहिए, बोथ ग्रुप्स के लिए अपीयर करना चाहिए वगैरह वगैरह। तो आप उसको देख सकते हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। Fast Track Taxation के अभी तक जितने भी सेक्शन, जितने भी चैप्टर, जितने भी, अ, सेशंस हुए हैं, उन सब की एक प्रॉपर Playlist बनाई हुई है और वो Playlist का लिंक भी आपको इस डिस्क-, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो मैं यहाँ पर स्क्रीन पर नोट्स यूज करता रहता हूँ, वो नोट्स भी आपको पीडीएफ में आराम से मिल जाएँगे। तो, अ, नोट्स का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए सर, हम लोग शुरू कर रहे हैं Composition Levy. बड़ा सिंपल सा टॉपिक है, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। Composition Levy बेसिकली क्यों किया गया है? Composition Levy उन लोगों के लिए किया गया है जो छोटे, अ, सप्लायर्स होते हैं, ठीक है। आपको पता है अगर आप सप्लाई करोगे गुड्स की या सर्विसेज की तो उसकी वैल्यू डिटरमिन की जाएगी एज पर सेक्शन 14, अ, एज पर सेक्शन 15, और सेक्शन 15 के बाद उस पर एज पर सेक्शन 9 रेट के हिसाब से उस पर जीएसटी कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है। मैं एक बार रिवाइज करवा दे रहा हूँ हुआ क्या था। एकदम पहली क्लास में जीएसटी में हम लोगों ने क्या देखा था कि अगर ए बी को सपोज माल बेचता है 1 लाख रुपए का और 18% जीएसटी है, तो एक लाख अट्ठारह रुपए का माल बेचा जाएगा, मतलब 1 लाख रुपए का माल बेचा जाएगा। बी जो है वो ए को 1,18,000 रुपए देगा, ठीक है। इसमें से 18,000 रुपए जो है वो ए सरकार को जमा कर देगा, उसमें से ए जो है 18,000 रुपए सरकार को जमा कर देगा और इस प्रोसेस को बोलते हैं फॉरवर्ड चार्ज। इस प्रोसेस को बोलते हैं फॉरवर्ड चार्ज। फॉरवर्ड चार्ज क्यों? क्योंकि ए जो कि आपका सप्लायर है, ए जो कि आपका सप्लायर है, उसने अपने रेसिपिएंट से, उसने बी जो कि रेसिपिएंट है, उसने अपने रेसिपिएंट से, रेसिपिएंट की स्पेलिंग मेरे को नहीं आती, पता नहीं मैं बार बार चेक भी करना भूल जाता हूँ, तो ए जो आपका सप्लायर है उसने बी अपने रेसिपिएंट से जीएसटी चार्ज किया और जीएसटी चार्ज करने के बाद सरकार को जमा कर दिया। ठीक है, हम लोग आगे पढ़ेंगे कि किसी भी सप्लायर के लिए जब भी उसको जीएसटी कलेक्ट करना होता है, सरकार को पे करना होता है, तो बहुत सारे कंप्लायंसेस भी फॉलो करने होते हैं, बहुत सारे कंप्लायंसेस फॉलो करने होंगे। उसको रजिस्ट्रेशन लेना होगा, उसको जीएसटी आर वन भरना होगा, उसको एनुअल रिटर्न्स भरने होंगे, उसको <clears throat> उसको बहुत सारी चीजें करनी होंगी, उसको जीएसटी आर थ्री बी भी भरना होगा, तो बहुत सारी चीजें उसको करनी पड़ती हैं, राइट। तो एक जो भी छोटा सप्लायर होता है ना, उसको लगता है कि यार इतने सारे कंप्लायंस इश्यूज के अंदर अगर मैं घुसूंगा तो मुझे अननेसेसरीली कितना ज्यादा कॉस्ट बेयर करनी पड़ेगी इन सभी पचड़ों के लिए, राइट। उतनी मेरी कमाई नहीं है जितना मैं इन सारे कंप्लायंस इश्यूज में पैसा कमा दूंगा, पैसा गंवा दूंगा, ठीक है। तो सरकार कहती है कि ठीक है, अगर आपका टर्नओवर एक थ्रेशोल्ड लिमिट दी हुई है, एक स्पेसिफाइड लिमिट दी हुई है, पचहत्तर लाख की लिमिट है वो और डेढ़ करोड़ की लिमिट है वो, किन किन स्टेट्स में पचहत्तर लाख है, किन किन स्टेट्स में डेढ़ करोड़ है, उसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे। तो सरकार ने सिंपल बोला है कि अगर आपका टर्नओवर डेढ़ करोड़ से नीचे है तो रजिस्ट्रेशन तो आपको कराना ही होगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कब कराना होता है, बीस लाख से ऊपर। अगर सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हो तो बीस लाख से ऊपर, और अगर आप गुड्स प्रोवाइड कर रहे हो तो चालीस लाख से ऊपर। इसके बारे में हम लोगों ने ऊपर ऊपर से बात की थी, बाकी हम लोग रजिस्ट्रेशन वाले चैप्टर में इसके बारे में डिटेल में भी बात करेंगे, <clears throat> राइट। तो हम लोगों ने बात की थी कि अगर आप supplier of supplier of services हो और आपका किसी भी फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर बीस लाख को क्रॉस कर जाता है तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना होता है, और अगर आप सप्लायर ऑफ गुड्स हो तो आपका टर्नओवर अगर चालीस लाख से क्रॉस कर जाता है, चालीस लाख क्रॉस कर जाता है, तो फिर आपको रजिस्ट्रेशन लेना होगा जीएसटी में, ठीक है। तो यहां पर सरकार ने कहा देखो रजिस्ट्रेशन तो तुम्हें लेना ही है, जैसे ही बीस लाख क्रॉस किया या चालीस लाख क्रॉस किया तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन तो लेना ही लेना है। तुम एक काम कर सकते हो, क्योंकि तुम अभी छोटे हो, तुम्हारा डेढ़ करोड़ तक टर्नओवर है, डेढ़ करोड़ से ज्यादा तुम्हारा टर्नओवर नहीं है, तो तुम एक काम करो, ये सारे के सारे कंप्लायंसेस को मारो गोली, ठीक है। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें सिर्फ अपनी वैल्यू पर अपने आप से जीएसटी पे कर देना है, एक बहुत ही थोड़े से अमाउंट पे। मतलब अभी तुमने क्या किया, अभी तुमने अपने रेसिपिएंट से ये अट्ठारह हजार रुपए चार्ज किए, अब तुम एक काम करो, ये अट्ठारह हजार रुपए तुम चार्ज मत करो, ये अट्ठारह हजार रुपए तुम चार्ज मत करो, ये जो एक लाख रुपए है ना, ये जो एक लाख रुपए, इस पे एक परसेंट के रेट से तुम अपनी जेब से टैक्स भर दो, ठीक है। इस पे एक परसेंट के रेट से तुम अपनी जेब पर टैक्स भर दो, राइट। अच्छा, ये तो हो गई एक बात। अब अगर मान लो, अगर मान लो कुछ एमआरपी पे गुड्स वगैरह होते हैं, अगर मान लो कुछ एमआरपी पर गुड्स होते हैं, एमआरपी क्या होता है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, और उसमें अगर आपने कहीं पर भी देखा होगा तो लिखा होता है inclusive of all taxes, right. तो अभी अगर आप सपोज अपने घर के बगल वाली दुकान पर गए और वहां पर आपने चिप्स का पैकेट खरीदा, वहां पर आपने चिप्स का पैकेट खरीदा, दस दस रुपए का आपने चिप्स का पैकेट खरीदा। अब आपको पता है इस दस रुपए के अंदर जीएसटी का अमाउंट इंक्लूडेड है, ठीक है। एक बार मान के चलते हैं कि चिप्स पर अठारह परसेंट का जीएसटी लग रहा है, मान के चलते हैं, हो सकता है कुछ और रेट हो, लेकिन मान के चलते हैं कि चिप्स पर अठारह परसेंट का जीएसटी है, ठीक है। तो सपोज चिप्स की वैल्यू थी एक्स, उस पर अठारह परसेंट का जीएसटी लगा और तब जाकर ये दस रुपए का पैकेट बना, ठीक है। तो चिप्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ten upon one point one eight, chips की वैल्यू आ जाएगी one ten upon one point one eight. तो देखिए जी <clears throat> ten divided by one point one eight कितना आता है, एट पॉइंट फोर सेवन, ये आता है एट पॉइंट फोर सेवन, ठीक है। इसका मतलब अगर टेन में से आप एट पॉइंट फोर सेवन माइनस करो तो वन पॉइंट फाइव थ्री रुपीज का जीएसटी लगा हुआ होता है उस पर, ठीक है। तो अब मेरे बात मेरी बात जरा बहुत ध्यान से सुनो। आप जब अपने घर के पास वाली दुकान पर जाकर चिप्स खरीदते हो तो आप दस ही रुपए पे करते हो ना, आप दस ही रुपए पे करते हो। वो जो शॉपकीपर होता है वो ये तो नहीं करता कि नहीं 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 आप ना साढ़े आठ रुपए दो और इस साढ़े आठ रुपए पर, इस एट पॉइंट फोर सेवन रुपीज पर मैं एक परसेंट का टैक्स अपनी जेब से भरूंगा, ऐसे तो वो नहीं होता है, ठीक है। तो जो एमआरपी वाले गुड्स होते हैं वो तो एमआरपी पर ही बिकते हैं, जो एमआरपी वाले गुड्स होते हैं वो एमआरपी पर ही बिकते हैं। तो वो दस रुपए का अगर सामान है तो वो दस रुपए का ही मिलेगा। मतलब अगर कोई ऐसे गुड्स हैं जिनमें प्राइस इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है, समझना मेरी बात बहुत ध्यान से, अगर ऐसे कुछ गुड्स हैं जिनमें प्राइस इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है तो कस्टमर को तो वो उतने का ही पड़ेगा, कस्टमर को वो उतने का ही पड़ेगा, लेकिन उसके बाद composition सप्लायर्स को क्या हो जाएगा, उसके ऊपर जीएसटी अपनी जेब से भरना होगा, उसके ऊपर जीएसटी अपनी जेब से भरना होगा। क्यों भरना होगा? क्योंकि composition levy में एक चीज ये भी होती है कि आप जो भी इनपुट आपने लिया हुआ होता है, जो भी आपने परचेजेस लिए हुए होते हैं, उस पर जो आप टैक्स पे करते हो उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता है, ठीक है। जितना भी आपका इनपुट होता है उस पर जो भी आप टैक्स पे करते हो उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता, राइट। तो जैसे यहीं पर अगर हम लोग देखें ए और बी वाले एग्जाम्पल में, अगर हम ये ए और बी वाले एग्जाम्पल में देखें तो ए और बी, अब ए ने एक लाख रुपए का सामान लिया। अगर ए नॉर्मल सप्लायर है, composition सप्लायर नहीं, अगर ए नॉर्मल सप्लायर है तो वो बी से एक लाख अट्ठारह हजार रुपए लेगा, वो बी से एक लाख अट्ठारह हजार रुपए देगा लेगा। अब अट्ठारह हजार रुपए उसको सरकार को जमा करना है, अट्ठारह हजार रुपए उसको सरकार को जमा करना है। सपोज ए ने जो भी सामान खरीदा था उस पर उसके पास दस हजार रुपए का इनपुट टैक्स क्रेडिट पड़ा हुआ है, अवेल किया हुआ है उसने, तो वो इसको, उस क्रेडिट को इसके अगेंस्ट यूटिलाइज करेगा और आठ हजार रुपए ही ए को सरकार को पे करना होगा। यस, composition scheme में ऐसा नहीं किया जा सकता। Composition scheme में कोई भी सप्लायर जो होता है वो ना तो अपने कस्टमर से टैक्स अलग से चार्ज कर सकता है कि देखो ये मैं जीएसटी अलग से चार्ज कर रहा हूं, जो गुड्स ऑलरेडी एमआरपी पे हैं वो तो लगेंगे ही लगेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अलग से जैसे हम लोग जब इनवॉइस देते हैं तो मैं भी जब unacademy को इनवॉइस देता हूं तो मैं बताता हूं ये तो वैल्यू ऑफ सर्विस हो गई मेरी, ठीक है, कि मैंने आपको, मैंने unacademy को इतना, इतना कंटेंट दिया या इतना रिकॉर्ड किया या जो भी है, तो फिर ये तो मेरी वैल्यू हो गई प्लस जीएसटी, प्लस जीएसटी, ठीक है। और इसी चीज को बोला जाता है टैक्स इनवॉइस, इसी को बोला जाता है टैक्स इनवॉइस, ठीक है। तो जो नॉर्मल रजिस्टर, जो नॉर्मली रजिस्टर्ड लोग होते हैं वो टैक्स इनवॉइस इशू करते हैं। टैक्स इनवॉइस इशू करने का मतलब क्या हुआ कि वो अपने जो भी गुड्स या सर्विस वो प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी वैल्यू मेंशन करेंगे और प्लस जीएसटी भी लिखेंगे। मतलब मैं unacademy से जीएसटी कलेक्ट कर रहा हूं और इस जीएसटी को मैं सरकार को जमा कर रहा हूं। अब अगर मैं कुछ भी सामान अपने बिजनेस के लिए खरीदता हूं तो उस पर जो भी जीएसटी पे करता हूं उसका क्रेडिट मुझे इस जीएसटी के अगेंस्ट मिल जाता है, ठीक है। तो composition levy वाले जो भी सप्लायर्स होते हैं, जो composition scheme वाले सप्लायर्स होते हैं, वो टैक्स इनवॉइस इशू नहीं कर सकते। वो सिर्फ एक नॉर्मल बिल इशू करेंगे, वो टैक्स इनवॉइस नहीं इशू कर सकते। टैक्स इनवॉइस नहीं इशू कर सकते तो अपने कस्टमर से अलग से जीएसटी नहीं चार्ज कर सकते। जिनकी वैल्यू ही इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है वो वैल्यू चार्ज करेंगे, ठीक है। आप हमेशा इसको ऐसे सोचना, बगल की दुकान से दस रुपए का पैकेट खरीदने जाओगे तो आपको दस ही रुपए का मिलेगा, आपको साढ़े आठ रुपए का नहीं मिलेगा, राइट। तो इवन if your जो दुकानदार है वो composition scheme में रजिस्टर्ड है या वो मेन स्कीम में रजिस्टर्ड है, तो सामान तो आपको तो उतने का ही सामान मिलेगा, लेकिन composition वाले के लिए क्या हो जाएगा कि उसको अट्ठारह परसेंट अलग से देना नहीं पड़ेगा, वो साथ ही साथ, अ, इनपुट टैक्स क्रेडिट वो नहीं ले सकता है, ठीक है। तो तीन चीजें हो गई, एक तो वो टैक्स इनवॉइस नहीं इशू कर सकता, ठीक, दूसरा वो अपने कस्टमर से जीएसटी अलग से चार्ज नहीं कर सकता, और तीसरा अपने इनपुट्स पर आईटीसी अवेल नहीं कर सकता, आईटीसी को क्लेम नहीं कर सकता, ठीक है। क्योंकि एकदम सिंपल सा फंडा है, सरकार कह रही है देखो यार ये सारी की सारी चीजें करने के लिए आपको ज्यादा पैसे तो लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है। अब अगर आप कह रहे हो कि नहीं मैं तो छोटा सप्लायर हूं, तो ये सारी चीजों को जाने दो, इन सारी चीजों को जाने दो, आप अट्ठारह परसेंट नहीं, आप एक परसेंट जीएसटी पे कर दो, आप सिंपल एक परसेंट जीएसटी पे कर दो या दो परसेंट जीएसटी पे कर दो या पांच परसेंट जीएसटी पे कर दो, वो हम लोग अभी देख लेंगे कि रेट्स क्या है। बट I hope आपको composition levy का मतलब समझ में आ रहा है, ठीक है। Composition levy छोटे सप्लायर्स के लिए होती है जिनका टर्नओवर डेढ़ करोड़ से कम होता है, जिनका टर्नओवर साल का डेढ़ करोड़ से कम है। अगर साल का टर्नओवर डेढ़ करोड़ से कम है तो सरकार कहती है कि आपको पूरे किसी झगड़े झंझट में पड़ने की जरूरत नहीं है, आपका सिंपली जो भी टर्नओवर है उस टर्नओवर पे हमें दो परसेंट के रेट से या ढाई परसेंट के रेट से या पांच परसेंट के रेट से या एक परसेंट के रेट से जो भी यहाँ पर रेट्स प्रिस्क्राइब्ड हैं उनके हिसाब से आप हमें टैक्स पे कर दो, खत्म करो।
आपको कोई इस झगड़े में नहीं पड़ना है कि मेरे को इनपुट लेना है, आपको कोई टैक्स इनवॉइस प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इससे बर्डन रिड्यूस कैसे होता है? इससे बर्डन रिड्यूस ऐसे होता है, अभी हम लोग आगे जब पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, कोई भी सप्लायर होता है तो उसको कितने, जितने भी उसने आउटवर्ड सप्लाईज की, अब जैसे मैं unacademy को सप्लाई कर रहा हूं, एजुकेशनल सर्विसेज या कंटेंट वाली सर्विसेज में unacademy को सप्लाई कर रहा हूं, ठीक है, मैं ग्रो के साथ भी एसोसिएटेड हूं, आप लोगों को मालूम होगा, तो I create content for Groww as well, for stock market, stock market related content मैं ग्रो के लिए भी बनाता हूं। तो अब इन दोनों को अगर मैं अपनी आउटवर्ड सर्विसेज सप्लाई कर रहा हूं तो मैं एक बिल unacademy को बना कर देता हूं, एक बिल मैं ग्रो को बना कर देता हूं। कभी कभी कोई, कोई और ऑर्गेनाइजेशन भी आ जाती है कोई एक आध पर्टिकुलर क्लास के लिए, तो मैं उसको भी बना कर देता हूं, राइट। महीने के एंड में मुझे एक रिटर्न फाइल करना होता है जिसमें मैं ये डिटेल्स मेंशन करता हूं कि मैंने इस महीने में कितनी कितनी आउटवर्ड सप्लाईज प्रोवाइड की, राइट। मैंने unacademy को कितने रुपए का सप्लाई प्रोवाइड किया, उसमें मैंने कितना जीएसटी चार्ज किया, मैंने ग्रो को कितने रुपए का आउटवर्ड सप्लाई प्रोवाइड किया, उसमें मैंने कितना जीएसटी चार्ज किया, एंड सो ऑन। क्यों करना पड़ता है? जिससे unacademy इसका क्रेडिट ले पाए, जिससे ग्रो इसका क्रेडिट ले पाए। मैं आउटवर्ड सप्लाईज का एक रिटर्न फाइल करूंगा तो उनके पोर्टल पर, उनका जो जीएसटी पोर्टल है, unacademy का जो जीएसटी पोर्टल है, उनको दिखने लग जाएगा कि इतना क्रेडिट मेरे पास आ रहा है, इतना क्रेडिट मैं यूटिलाइज कर सकता हूं, राइट। तो अभी composition सप्लायर क्या हो गया, इसको कोई अपना statement of outward supplies file करने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जिनको भी माल बेच रहा है उनको टैक्स इनवॉइस तो दे नहीं रहा है, उनको टैक्स इनवॉइस तो दे नहीं रहा, तो उनसे अलग से जीएसटी तो चार्ज कर नहीं रहा। तो एक बड़ा ड्रॉबैक ये है कि जो composition सप्लायर होता है उसका जो रेसिपिएंट होता है, ये रेसिपिएंट भी इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं ले सकता है, <clears throat> ठीक है। ये composition सप्लायर है, composition सप्लायर ने बी को माल बेचा, बी से अलग से जीएसटी चार्ज किया नहीं, इसी एक लाख पर अपनी जेब से इसने एक परसेंट जीएसटी पे कर दिया। अब बी के पास टैक्स इनवॉइस तो है ही नहीं, और अगर बी के पास टैक्स इनवॉइस नहीं है तो अगर बी ने इस माल को आगे बेचा तो बी क्रेडिट ले ही नहीं पाएगा, बी क्रेडिट ले ही नहीं पाएगा। अब आप बोलोगे सर तो बी ने जीएसटी दिया कहां? लेकिन आप ये सोचो ना, जो composition वाले हैं, जो ये चिप्स वगैरह वाले हैं, जो ग्रोसरीज वाले हैं, वो कहां ले पाएंगे? ठीक है, मैं आपको चलो सिंपल एक और एग्जांपल देता हूं। सपोज मैं अपना रजिस्ट्रेशन composition scheme में करवाता हूं, ठीक है, मैं अपना रजिस्ट्रेशन composition scheme में करवाता हूं और मैं <clears throat> unacademy से अलग से जीएसटी तो चार्ज कर नहीं सकता, ठीक है। मैंने सपोज unacademy को बिलिंग की अभी, अगर मान लो, चलो मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं और अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक। सुनना मेरी बात, मैंने एक आईफोन खरीदा, मैंने एक आईफोन खरीदा, इस पे मैंने पांच हजार रुपए का जीएसटी पे किया। क्या मैं इसको अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहा हूं? हाँ। क्या इस पांच हजार रुपए का मुझे आईटीसी मिल सकता है? हाँ, मैं इस पांच हजार रुपए को अपने इनपुट टैक्स क्रेडिट की तरह से यूटिलाइज कर सकता हूं। अब अगर मान लो मैं composition सप्लायर रहा, अब अगर मैं composition सप्लायर रहा, ये हूं मैं।
ये हूं मैं, ठीक है, और ये है unacademy, ठीक है, ये हूं मैं, ये है unacademy. अब क्या हुआ, मैंने unacademy को एक लाख रुपए का बिल करके दिया, मैंने unacademy को एक लाख रुपए का बिल करके दिया, ठीक है। unacademy ने मुझे एक लाख रुपए ही दे दिए, unacademy ने मुझे एक लाख रुपए ही दे दिए, ठीक है। अब क्या होगा कि मैं इस एक लाख रुपए पर, मैं इस एक लाख रुपए पर एक परसेंट का जीएसटी अपनी जेब से पे करूंगा, अपनी जेब से पे करूंगा, ठीक है। अपनी जेब से एक लाख रुपए का एक परसेंट कितना आया, दो जीरो हटा दो, एक हजार रुपए आया, एक हजार रुपए आया। अगर मैं composition scheme में रजिस्टर्ड नहीं होता, अगर मैं composition scheme में रजिस्टर्ड नहीं होता तो मैं क्या करता, तो मैं unacademy को एक लाख प्लस अट्ठारह हजार रुपए की बिलिंग करता, तो मैं unacademy को एक लाख प्लस अट्ठारह हजार रुपए की बिलिंग करता, मैं एक लाख अट्ठारह हजार रुपए की बिलिंग करता, unacademy मुझे एक लाख अट्ठारह हजार रुपए देता और अट्ठारह हजार में से मैं ये पांच हजार रुपए का आईटीसी क्लेम कर लेता, अट्ठारह हजार में से पांच हजार रुपए का मैं आईटीसी क्लेम कर लेता, तो मुझे तेरह हजार सरकार को देने पड़ते। क्या मेरी जेब से एक भी पैसा गया? क्या मेरी जेब से एक भी पैसा गया? नहीं, मेरी जेब से एक भी पैसा नहीं गया, एक नया पैसा मेरी जेब से तो नहीं गया, ठीक है। पांच हजार का मैंने क्रेडिट ले लिया, जो अट्ठारह हजार रुपए मैंने, अ, मैंने लिए वो मैंने unacademy से लिए, ठीक है, मेरी जेब से एक पैसा नहीं गया। अब यही वाली चीज अगर composition में देखो तो क्या होता है, composition में मैंने एक लाख रुपए की बिलिंग की, unacademy ने मेरे एक लाख रुपए दिए, मैं unacademy से अलग से जीएसटी चार्ज नहीं कर सकता, इस एक लाख पर एक परसेंट जीएसटी, एक हजार रुपए मैंने जीएसटी पे किया, एक हजार रुपए मैंने जीएसटी पे किया। अच्छा मेरी बात अब जरा ध्यान से सुनो, मैंने जब आईफोन लिया तो आईफोन मैंने किससे लिया? आईफोन तो मैंने एप्पल वालों से लिया। क्या एप्पल वाले composition scheme में रजिस्टर्ड है? नहीं, एप्पल वाले नॉर्मल रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो क्या एप्पल वाले मुझसे पांच हजार रुपए जीएसटी लेंगे? ऑफ कोर्स लेंगे। एप्पल वाले अगर मेरे को फोन बेचेंगे तो पांच हजार रुपए वो लोग तो जीएसटी लेंगे, ठीक है। मैंने एप्पल वालों को पांच हजार रुपए का जीएसटी पे किया, मैंने एप्पल वालों को पांच हजार रुपए का जीएसटी पे किया और मैंने unacademy को जो बिलिंग की एक लाख रुपए की, मैंने unacademy को जो बिलिंग की एक लाख रुपए की, उस पर एक परसेंट मैंने खुद से जीएसटी पे किया हजार रुपए, उस पर एक परसेंट मैंने खुद से जीएसटी पे किया हजार रुपए, राइट। तो हजार रुपए मैंने अपनी जेब से पे किया, पांच हजार रुपए मैं एप्पल वालों को पे कर सक, कर चुका हूं, इसका क्रेडिट मैं यहां पर नहीं ले सकता हूं। पांच हजार रुपए का क्रेडिट मैं यहां पर नहीं ले सकता हूं। मेरी जेब से टोटल कितना गया? छह हजार रुपए। क्या ये पूरा का पूरा सिर्फ मेरी जेब से गया? हाँ, ये मेरी जेब से गया, ठीक है। तो सर ऐसे तो ये वाली जो स्कीम है वो बहुत बेकार है। नहीं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब देखो, कई सारे लोगों को डिफिकल्टी होती है कंप्लायंस इश्यूज को, कंप्लायंस इश्यूज में जाने में, कई सारे लोगों को नहीं होती। मेरा टर्नओवर डेढ़ करोड़ का नहीं है, मेरा टर्नओवर डेढ़ करोड़ का बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, पर फिर भी I did not get myself registered for composition levy.
I did not get myself registered for composition levy, ठीक है। I got myself registered for normal scheme only. मैंने नॉर्मल स्कीम में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया। क्यों रजिस्ट्रेशन करवाया? क्योंकि मेरे लिए कंप्लायंस इश्यूज कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मेरे लिए कंप्लायंस इश्यूज कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। By God's grace I know a lot of stuff, I have, uh, uh, a lot of, uh, you know, uh, people who can take care of this stuff. तो by God's grace I am well to do और मेरा काम बढ़िया से चल रहा है, मैं क्रेडिट वगैरह भी ले पा रहा हूं। जो एक्चुअली छोटे लोग होते हैं, जो एक्चुअली मतलब जिन लोगों को दिक्कतें आती हैं, उनके लिए Composition Levy काफी अच्छी स्कीम होती है। पर्सनली मैं तो कभी भी रेकमेंड नहीं करता कि Composition Levy में जाओ, क्योंकि इवेंचुअली आपका बिजनेस जब बढ़ेगा तो आपको नॉर्मल स्कीम में आना ही पड़ेगा, ठीक है। तो बहरहाल ये एक बेसिक फंडा हुआ Composition Levy का। क्या फंडा हुआ कि आप अगर Composition Levy में रजिस्टर्ड हो तो आप टैक्स इनवॉइस नहीं इश्यू कर सकते, आप जीएसटी कलेक्ट नहीं कर सकते, आपने जो भी इनपुट पे, अ, टैक्स पे किया उसका आप क्रेडिट नहीं ले सकते, आपको अपनी जेब से एक बहुत ही थोड़ा सा नॉमिनल सा अमाउंट आपको सरकार को जमा करना होगा, एक बहुत ही नॉमिनल सा अमाउंट आपको सरकार को जमा करना होगा। This is the basic function of composition levy, right. चलिए आइए, तो ये तो हो गया, ये हो गया। अच्छा, एलिजिबिलिटी फॉर composition scheme. अच्छा मैं आपको ये भी बता देता हूं, देखो अ, क्या है तो suppliers whose aggregate turnover is less than or equal to 1.5 crore rupees और 75 lakh rupees for some specialized states in the preceding financial year are eligible to opt for this scheme. ठीक, suppliers under composition scheme have to pay tax at concessional rates as follows. तो अगर आप गुड्स के मैन्युफैक्चरर हो तो आपको 1% पे करना होता है किसका, of turnover in the state. अच्छा, composition सप्लायर अगर आप हो ना तो आप inter state supply of goods नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सामान बेच रहे हो तो भैया तो बड़े आदमी हो गए ना, फिर आप छोटे आदमी नहीं रहे। तो अगर आप गुड्स बेच रहे हो, सर्विसेज में चलेगा, क्योंकि सर्विसेज में क्या है कि मैं यहां पर बैठ के भी कहीं पर भी सर्विस दे सकता हूं, ठीक है, मैं यहां पर बैठ के कहीं पर भी सर्विस दे सकता हूं। अगर मेरी कंसल्टेंसी सर्विस है या जैसे मेरी एजुकेशन वाली सर्विस है तो मैं प्रयागराज में बैठ के, मैं किसी भी गांव में भी बैठ के कहीं पर भी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता हूं, ऑनलाइन प्रोवाइड कर सकता हूं, इंटर स्टेट में सर्विस प्रोवाइड कर सकता हूं, इंटर स्टेट या इंटर कंट्री भी मैं सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकता हूं, ठीक है। लेकिन इंटर स्टेट आप गुड्स प्रोवाइड नहीं कर सकते, ठीक। रेस्टोरेंट सर्विस अगर आपकी है तो 5% of turnover in state, other suppliers अगर आप हो तो 1% of turnover of taxable suppliers of goods और सर्विसेज इन द स्टेट और यूनियन टेरिटरी। अदर सप्लायर्स का मतलब हो जाता है ट्रेडर्स, ठीक है। तो ये प्राइमरीली स्कीम जो आई थी वो ट्रेडर्स के लिए, मैन्युफैक्चरर्स के लिए या रेस्ट और रेस्टोरेंट सर्विसेज के लिए आई थी। इवेंचुअली इसका स्कोप बढ़ाया गया, नॉर्मल बाकी सर्विसेज के लिए भी इसका स्कोप लेकर गए, लेकिन मेनली ये वाली स्कीम पहले गुड्स के लिए आई थी, तो ट्रेडर्स के लिए और मैन्युफैक्चरर्स के लिए। आइए, However, upon opting for this scheme, he cannot issue taxable invoice under GST law, neither can collect GST from customers, nor can he claim input tax credit on his purchases. ठीक है, अब एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। तो एलिजिबिलिटी वही है कि लेस दैन या इक्वल टू वन करोड़, 1.5 करोड़ रुपीस है in the financial, uh, in the preceding financial year. यानी अगर हम 22-23 के बारे में बात करें तो 21-22 देखो, अगर 21-22 में इसका टर्नओवर डेढ़ करोड़ या उससे कम है तो 22-23 में ही can opt for composition scheme, ठीक है, he can opt for composition scheme. लेकिन अगर वो स्पेसिफाइड स्टेट्स में है, स्पेसिफाइड स्टेट्स मतलब अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, उत्तराखंड, यस, ठीक है, और इन स्पेसिफाइड स्टेट्स के नामों को आपको याद करना है, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, उत्तराखंड। अगर आप इसमें हो तो ये डेढ़ करोड़ की जगह seventy five seventy five lakh rupees देखा जाएगा। मतलब अगर आप इन आठ स्टेट से कर रहे हो, अगर आप इन आठ स्टेट से कर रहे हो और प्रीवियस ईयर 21-22 में आपका टर्नओवर सपोज 80 लाख था, तो 80 लाख था, डेढ़ करोड़ से तो कम था, डेढ़ करोड़ से कम था, पर 75 लाख से ज्यादा हो गया, तो क्या आप 22-23 में composition scheme ऑप्ट कर सकते हो? The answer is no. ठीक, अब एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर जिसका एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ से ज्यादा होता है उसको वो देखा जाता है, मतलब एग्रीगेट टर्नओवर देखा जाता है कि डेढ़ करोड़ है या 75 लाख है। एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब क्या होता है मैं आपको एकदम साफ-साफ बता देता हूं। एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब होता है सब कुछ, ठीक है, चाहे आपने नॉन टैक्सेबल सप्लाईज प्रोवाइड किए हो, चाहे आपने टैक्सेबल सप्लाईज प्रोवाइड किए हो, चाहे आपने एग्जेम्प्ट सप्लाईज सब प्रोवाइड किए हो, चाहे आपने कुछ भी प्रोवाइड किया हो, एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब हो जाता है बेसिकली सब कुछ, ठीक है, except for two things, except for two things, और वो दोनों की दोनों चीजें बहुत ही लॉजिकल है, बहुत लॉजिकल। पहली चीज, अगर आपने कोई इनवर्ड सप्लाईज ली, अगर आपने कोई, अच्छा एग्रीगेट टर्नओवर का मतलब क्या होता है, जितना सामान आपने बाहर बेचा, जितना सामान बाहर बेचा मतलब जितना सामान आपने बेचा, that is turnover, ठीक है। अगर आपने कोई इनवर्ड सप्लाईज ली, मतलब आपने कोई सामान खरीदा लेकिन उस पर जीएसटी आरसीएम से लगता है, आरसीएम बोले तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, हम लोगों ने लास्ट क्लास में पूरा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म समझा, ठीक है। तो अगर आपने कोई इनवर्ड सप्लाईज ली और उन पर आपको रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करना होता है, तो क्या उसको भी आप आउटवर्ड टैक्स मान लोगे, आउटवर्ड सप्लाई मान लोगे? नहीं, ऑब्वियसली not, मतलब दिस इज कॉमन सेंस, ठीक है, कि आपको सिर्फ टैक्स पे करना है ना, आपको सिर्फ इस पर टैक्स पे करना है, तो ये सामान आपने बेचा थोड़ी, मतलब this is very common sense, इसको डेफिनेशन में डालने की कोई खास जरूरत ही नहीं, राइट। कि अगर आपने इनवर्ड सप्लाईज ली, हम टर्नओवर के बारे में बात कर रहे हैं, टर्नओवर का मतलब होता है माल बेचने से जो भी पैसा आता है, ठीक है। इनवर्ड सप्लाईज लेने पर अगर आरसीएम लग रहा है और उसकी वजह से मुझे जीएसटी पे करना पड़ रहा है, इसका मतलब ये थोड़ी कि ये मेरी आउटवर्ड सप्लाई है, ये तो मेरी इनवर्ड ही सप्लाई है ना। तो वही बोला जा रहा है कि does not include value of inward supplies on which tax is payable by a person on reverse charge basis, ठीक है। और दूसरी चीज जो आपको इंक्लूड नहीं करनी है वो है सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी वगैरह वगैरह, और ये भी एकदम कॉमन सेंस है। मैंने आपको बताया ना, मैंने अगर unacademy को एक लाख रुपए, एक लाख अट्ठारह हजार रुपए की बिलिंग की, मैंने अगर एक लाख अट्ठारह हजार रुपए की बिलिंग की, तो क्या ये अट्ठारह हजार रुपए मेरी इनकम है? नहीं, ये अट्ठारह हजार रुपए मेरी इनकम नहीं है। इस अट्ठारह हजार रुपए को तो मैं सरकार को पे करूंगा ना।
ठीक है, इस अठारह हजार रुपए को तो मैं सरकार को पे करूँगा। तो अगर मैं आउटवर्ड सप्लाईज प्रोवाइड कर रहा हूँ जिनमें जीएसटी है, जिनमें इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी है, तो उनमें जीएसटी है, तो जीएसटी तो मैं लूँगा ही नहीं ना वैसे भी, ठीक है, क्योंकि जीएसटी तो मेरी इनकम ही नहीं मानी जाती, कभी भी जीएसटी मेरी इनकम नहीं मानी जाती, ठीक है। तो मैं सिर्फ एक लाख रुपए ही लूँगा, मैं सिर्फ एक लाख रुपए ही लूँगा। तो central tax, state tax, union territory tax, integrated tax, cess वगैरह, ये सारी की सारी चीजें मेरे को नहीं करनी है, ठीक। Explanation for calculation of aggregate turnover. तो aggregate turnover should include the value of supplies made by such person from 1st April of a financial year up to the date when he becomes liable for registration under this act, but exclude the value of exempt supply of services provided by way of extending deposits, loans or advances insofar as the consideration is represented by way of interest or discount. आओ इन दोनों चीजों को समझते हैं, बड़ा सही रहेगा। एग्रीगेट टर्नओवर में हम लोगों ने अभी क्या बात की कि जिसका एग्रीगेट टर्नओवर 21-22 का 1.5 करोड़ से ज्यादा था, जिसका एग्रीगेट टर्नओवर 21-22 का डेढ़, डेढ़ करोड़ से ज्यादा था, वो 22-23 में composition scheme के लिए अप्लाई नहीं कर पाएगा, ठीक है। जिसका टर्नओवर 21-22 में 1.5 करोड़ से ज्यादा था वो 22-23 में composition के लिए अप्लाई नहीं कर पाएगा। 22-23 में composition के लिए अप्लाई करने के लिए आपका पिछले फाइनेंशियल ईयर का एग्रीगेट टर्नओवर 1.5 करोड़ से कम होना चाहिए। सीधी बात, एकदम सीधी बात। मान लो किसी का बिजनेस ही 22-23 से स्टार्ट हुआ, मान लो किसी का जो बिजनेस है वही आपका 22-23 से स्टार्ट हुआ, ठीक है, 22-23 फर्स्ट अप्रैल 2020 से आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया, फर्स्ट अप्रैल 2022 सॉरी, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2022 से आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया और थर्टीएथ जून 2022 तक ही, थर्टीएथ जून 2022 तक ही आपने एक करोड़ साठ लाख का माल बेच लिया, ठीक है, एक करोड़ साठ लाख का माल बेच लिया, ठीक है। तो देखो जैसे ही आप 20 लाख के ऊपर जाओगे, सॉरी जैसे ही आप 40 लाख के ऊपर जाओगे, जैसे ही आप 40 लाख के ऊपर जाओगे आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक। फर्स्ट अप्रैल 2022 से आपने सामान बेचना शुरू किया, जैसे ही आपकी टर्नओवर 40 लाख क्रॉस की आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है। और उसके बाद जैसे ही आपका, सपोज आपने composition scheme में रजिस्ट्रेशन करा लिया, आपने composition scheme में रजिस्ट्रेशन करा लिया और अगर उसके बाद आपकी टर्नओवर 1.5 करोड़ से ऊपर चली गई तो आपको इसी साल नॉर्मल स्कीम में कराना पड़ेगा। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि अरे प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का देखा जाता है ना, तो 21-22 में तो हमारा टर्नओवर जीरो था, अगर 21-22 में हमारा टर्नओवर जीरो था तो इस साल पूरे साल हम composition सप्लायर रहेंगे, even if my turnover only in the 3 months has crossed 1.5 crore rupees. तो ये बोला है कि aggregate turnover should include the value of supplies made by such person from first April of a financial year up to the date when he becomes liable for registration under this act. मतलब एग्रीगेट टर्नओवर में फर्स्ट अप्रैल से लेकर जब तक आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल नहीं हो जाते तब तक का भी टर्नओवर इंक्लूड करना होगा, ठीक है। जैसे आपने।
डेढ़ करोड़ वाला छोड़ो, ये चालीस लाख की बात ही करता हूं मैं, ठीक है। ये या फर्स्ट अप्रैल से आपने स्टार्ट किया और ये रहा फर्स्ट मई, ठीक है। तो फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट मई में आपने चालीस लाख रुपए का टर्नओवर किया, आपने चालीस लाख रुपए का टर्नओवर कर लिया। अब फर्स्ट मई से फिर फर्स्ट जून, फर्स्ट मई से फर्स्ट जून आपने और बीस लाख रुपए का टर्नओवर कर दिया, आपने और बीस लाख रुपए का टर्नओवर कर दिया। तो हम सिर्फ बीस लाख रुपए मानेंगे, बीस लाख से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे या ये चालीस लाख भी काउंट करेंगे? तो एग्रीगेट टर्नओवर जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हम ये चालीस लाख भी काउंट करेंगे, ये चालीस लाख भी कंसिडर करेंगे। मतलब फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट जून तक का एग्रीगेट टर्नओवर हमारा साठ लाख होगा, बीस लाख नहीं। रजिस्ट्रेशन तक का टर्नओवर भी हमें इंक्लूड करना होगा। सिंपल सा मतलब है रजिस्ट्रेशन तक का टर्नओवर भी हम लोगों को इंक्लूड करना होगा, ठीक है। तो एक्सप्लेनेशन क्या है, यही है कि aggregate turnover should include the value of supplies made by such person from first April of a financial year up to the date when he becomes liable for registration under this act, right. तो अगर ये फर्स्ट मई को लायबल होता है रजिस्ट्रेशन के लिए, क्योंकि फर्स्ट मई को चालीस लाख क्रॉस करता है, तो एग्रीगेट टर्नओवर जब हम देखेंगे तो एग्रीगेट टर्नओवर में ये चालीस लाख को भी इंक्लूड करेंगे। ये नहीं कि यहां पर बीस लाख से आपने काउंट करना शुरू कर दिया, ठीक। अच्छा, आगे देखते हैं। But excludes the value of exempt supplies, but excludes the value of exempt supply of services provided by way of extending deposits, loans or advances insofar as a consideration is represented by interest or discount. क्या होता है कि अगर आपने पैसा बैंक में जमा किया, आपने जब पैसा बैंक में जमा किया तो बैंक आपको इंटरेस्ट देगा, बैंक आपको इंटरेस्ट देगा। और मैंने आपको बताया कि इंटरेस्ट क्यों मिलता है आपको, बिकॉज बैंक को आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो for using your money, right. Banks को आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो फॉर यूजिंग योर मनी और उसके लिए बैंक आपको कंसिडरेशन देता है इंटरेस्ट। तो एक तरह से ये भी तो टर्नओवर में आ गया। फिर अगर आप बैंक को ये सप्लाई दे रहे हो, अगर आप ये बैंक को सप्लाई कर रहे हो, आपने एक लाख रुपए जमा किया बैंक में, <clears throat> ठीक है, आपने बैंक में एक लाख रुपए जमा किया और उस एक लाख रुपए को जमा करने के बाद बैंक ने आपको कुछ इंटरेस्ट वगैरह दिया, ठीक है। तो ये जितना इंटरेस्ट दिया, एक लाख रुपए जमा करने के बाद सपोज बैंक ने आपको दस हजार रुपए इंटरेस्ट दिया, तो ये दस हजार रुपए भी तो आपका एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। तो सरकार कहती है नहीं, राइट, ये जो दस हजार रुपए आपको इंटरेस्ट वगैरह मिल रहा है या आपको कहीं से डिस्काउंट मिल रहा है डिपॉजिट करने पर, आपने जो पैसा बैंक में जमा किया उससे अगर आपको कोई इंटरेस्ट वगैरह मिल रहा है तो फिर इसको आप अपनी एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड मत करो, नहीं तो ऐसे तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी ना। क्योंकि अगर composition सप्लायर के लिए आप एग्रीगेट टर्नओवर देख रहे हो, समझना बात को, अगर composition सप्लायर के लिए आप एग्रीगेट टर्नओवर देख रहे हो और उसमें आप बैंक के इंटरेस्ट को भी इंक्लूड कर रहे हो, तब तो नॉनसेंस है एकदम, तब तो एकदम नॉनसेंस हो जाएगी। composition सप्लायर का काम आसान करने के चक्कर में आपने तो उसको और कॉम्प्लिकेट कर दिया, राइट। तो इसलिए सरकार कहती है कि नहीं, जब हम composition सप्लायर के लिए एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेट करेंगे तो ये जो इंटरेस्ट वाला पैसा होता है इसको एग्रीगेट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं करेंगे। अब सुनना मेरी बात ध्यान से।
रजिस्ट्रेशन वाला चैप्टर जब हम पढ़ेंगे, रजिस्ट्रेशन वाला चैप्टर जब हम पढ़ेंगे तो वहां पर भी देखा जाएगा, वहां पर यह बताया जाएगा कि एग्रीगेट टर्नओवर अगर आपकी 20 लाख या 40 लाख को क्रॉस करती है तो आप रजिस्ट्रेशन ले लो। उस, उस वाले चैप्टर में जब आप एग्रीगेट टर्नओवर देखते हो for the purposes of taking registration, तब ये 10,000 इंक्लूड होगा, तब ये 10,000 इंक्लूड होगा। लेकिन composition scheme में जब आप एग्रीगेट टर्नओवर देखते हो तो ये 10,000 इंक्लूड नहीं होगा। बाकी जब हम लोग रजिस्ट्रेशन में, अ, पहुंचेंगे तब उसके बारे में तब मैं और बात करूंगा, ठीक। अब ये क्वेश्चंस हैं, आ जाओ देखो। Messrs Nishten Trading Company, an eligible registered dealer in goods making intra-state supplies within the state of Andhra Pradesh, has reported an aggregate turnover of 78 lakh rupees in the preceding financial year. Determine whether Nishten Trading Company will be eligible for composition scheme as on 31st October 2021. हाँ बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि, अ, कितना हो गया, 78 लाख हुआ ना, 78 लाख हुआ। कौन सी स्टेट है ये? आंध्र प्रदेश है। क्या आंध्र प्रदेश उन 8 स्टेट्स में से आती है? नहीं, आंध्र प्रदेश नहीं आती है, क्योंकि इन 8 स्टेट्स में अरुणाचल प्रदेश वगैरह है। तो Andhra Pradesh is not in one of these 8 states, right. तो आंध्र प्रदेश के लिए जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो कितनी है? 1.5 करोड़ है। तो 78 लाख का है हमारा, तो क्या हम लोग जीएसटी के लिए एलिजिबल होंगे? यस। तो since Nishten Trading Company is making intra state supplies in Andhra Pradesh, it will be eligible to opt for composition. ठीक। Will your answer be different if in the above scenario Messrs Nishten Trading Company is making intrastate supply within the state of Jammu and Kashmir? तो क्या उन 8 स्टेट्स में जम्मू एंड कश्मीर है? नहीं, तो अभी भी कोई हमारा आंसर चेंज नहीं होगा, तो answer will still remain the same. ठीक है, आओ इधर देखो। Nishten Limited is a manufacturing concern in Pune. In financial year 21-22, total value of supplies including inward supplies tax under reverse charge basis are एक करोड़ तिरपन लाख साठ हजार रुपए। तो टोटल वैल्यू ऑफ सप्लाईज कितनी होंगी? One crore fifty three lakh sixty thousand. इसके अंदर जो इनवर्ड सप्लाईज हैं जिन पर मेरे को रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना है वो भी इंक्लूडेड है, तो बेवकूफी है, वो तो माइनस करना होगा। तो intra state supplies made under forward charge, इसको इंक्लूड करेंगे हम। ब्रेकअप ऑफ सप्लाईज है तो इसको हम लोग इंक्लूड करेंगे। Intra state supplies of goods which are chargeable to GST at nil rate, इसको भी इंक्लूड करेंगे, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, <clears throat> एग्रीगेट टर्नओवर में सब कुछ आता है। ठीक है, एग्रीगेट टर्नओवर में सब कुछ आता है, taxable, non taxable, zero rated, nil rated, सब कुछ आता है, except for two very obvious things. One, जो भी इनवर्ड सप्लाईज है जिन पे आपको आरसीएम में जीएसटी पे करना है। टू, जो भी आपका जीएसटीज है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, composition सेस वगैरह। और एक तीसरी चीज भी आ गई है composition scheme के एग्रीगेट टर्नओवर के लिए, अगर आपने कुछ पैसा बैंक वगैरह में जमा किया है और आपको consideration in the form of interest मिल रहा है तो उसको भी आप माइनस करोगे। ठीक है, तो अभी देखो यहां पर इसने क्या बोला है, इसने यहां पर बोला है कि टोटल टर्नओवर कितना है, एक करोड़ तिरपन लाख साठ हजार रुपए। ठीक है, अब इसमें से हमें माइनस करने वाली क्या-क्या चीजें होंगी। एक तो अगर हमारे पास कोई ऐसी इनवर्ट सप्लाईज आती हैं जिस पर आरसीएम में टैक्स पे करना है तो उसको हम लोग माइनस कर देंगे। दूसरा, अगर कोई ऐसा इंटरेस्ट या डिपॉजिट वगैरह आता है, डिपॉजिट के ऊपर कोई भी इंटरेस्ट या डिस्काउंट वगैरह आता है तो उसको भी हम लोग माइनस कर देंगे। बाकी सब कुछ इंक्लूडेड रहेगा, राइट।
तो intra state supplies made under forward charge, क्या ये इंक्लूडेड रहेगा? हाँ। क्या हमें कुछ ट्रीटमेंट करना है? नहीं। Intra state supplies of goods which are chargeable to GST at nil rate, क्या ये इंक्लूडेड रहेगा? हाँ। क्या हमें कोई ट्रीटमेंट करना है? नहीं। Intra state supplies which are wholly exempt under section 11 of CGST Act 2017, exempt हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्या ये इंक्लूडेड रहेगा? हाँ। Value of exempt supply of services being interest earned on fixed deposits with bank, क्या इसको हमें माइनस करना होगा? हाँ, इसको हम माइनस करेंगे। तो one crore fifty three lakh sixty thousand में से one crore fifty three lakh sixty thousand में से हम इस चीज को माइनस कर देंगे। या आप ऐसे भी कर सकते हो कि आपने इसको इंक्लूड किया, इसको इंक्लूड किया, इसको इंक्लूड किया, इसकी जगह आपने नील कर दिया, डिपेंडिंग अपॉन जैसे भी आपका मन है। Value of inward supplies on which taxes paid under RCM, इसको भी आप माइनस करोगे। तो देखो एक काम करते हैं, अगर इन सब का टोटल टर्नओवर 153.60 आ रहा है तब तो आप इंडिविजुअली लिखकर दिखा दो, मतलब if this plus this plus this plus this plus this, ये टोटल आपका 153.60 आ रहा है, तब तो आप इंडिविजुअली दिखा सकते हो। मान लो टोटल 153.60 ना आए तो फिर आप ऐसे दिखा दो कि one lakh one crore fifty three sixty minus this minus this, तब आप इस तरह से दिखा सकते हो। मैं आपको बता देता हूं, देखो मैंने ये बोला कि अगर इसको आपने किया 75 lakhs plus 43 lakhs plus 32 lakhs plus 1 lakh plus two lakh sixty thousand, कितना आया ये? One lakh, one crore fifty three lakh sixty thousand आ गया। अब ये आ गया तो इसका मतलब आपके पास पूरा का पूरा डेटा दे दिया इन लोगों ने, तो अब आप इंडिविजुअली लेकर चल सकते हो कि हाँ ठीक है, ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा, ये नहीं आएगा, ये वाला आपका नहीं आएगा, ये सब आप इंडिविजुअली देखकर चल सकते हो। लेकिन अगर मान लो इन सब का टोटल एक करोड़ तिरपन लाख साठ हजार रुपए नहीं आता तो इसका मतलब क्या होता कि सारी फिगर्स तो आपको दी नहीं है, तो आप अगर इंडिविजुअली इंक्लूड करते तो आपकी जो एग्रीगेट टर्नओवर की वैल्यू है वो बहुत कम आ जाती, ठीक है, क्योंकि सारी की सारी फिगर्स नहीं दी हुई होती। तो ऐसे केस में क्या होता है कि आपको टोटल दिए, टोटल में से आप इनएलिजिबल वालों को माइनस करते रहो, ठीक है। आइए हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं इस वाले क्वेश्चन को। आप लोग वीडियो को लाइक कर दो फटाफट से अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो। देखो intra state supplies forward charge 75 lakh रुपए, ठीक, उसके बाद 43 लाख रुपीस, फिर 32 लाख रुपीस, फिर वन लाख रुपीस ये आएगा ही नहीं, और ये टू सिक्सटी ये भी नहीं आएगा। ठीक, टोटल कितना आएगा? Seventy five plus forty three plus thirty two, ये आया one crore fifty lakh rupees. One crore fifty lakh rupees. क्या ये composition scheme के लिए एलिजिबल है? हाँ, ये composition scheme के लिए एलिजिबल है क्योंकि डेढ़ करोड़ एक्सीड नहीं हो रहा है। ठीक है, तो since it does not exceed one crore fifty lakh rupees, he is entitled for composition scheme. ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री आप अपने आप से कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर कुछ है नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग अपने आप से होमवर्क में कर लीजिएगा, इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। ठीक, नोट्स में आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। Tax rates under composition scheme ये देखते हैं। मैन्युफैक्चरर के लिए, मैन्युफैक्चरर के लिए सीजीएसटी है पॉइंट फाइव परसेंट, एसजीएसटी है पॉइंट फाइव परसेंट। रेस्टोरेंट सर्विसेज के लिए two point five percent CGST, two point five percent SGST, और अदर सप्लायर्स यानी ट्रेडर ऑफ गुड्स के लिए पॉइंट फाइव परसेंट ऑफ, पॉइंट फाइव परसेंट और सीजीएसटी और पॉइंट फाइव परसेंट एसजीएसटी। अब सुनो, जो मैन्युफैक्चरर और रेस्टोरेंट सर्विस है उसमें ये जो परसेंटेज है पॉइंट फाइव परसेंट, पॉइंट फाइव परसेंट, ये किसके ऊपर है? Of the turnover in the state और यूनियन टेरिटरी। ठीक है, मतलब उस स्टेट का टर्नओवर आप देखो और उसके ऊपर पॉइंट फाइव सीजीएसटी लगा दो, पॉइंट फाइव एसजीएसटी लगा दो। ठीक, उस स्टेट का। रेस्टोरेंट सर्विस में क्या है? Two point five percent of turnover in the state और यूनियन टेरिटरी, तो उस स्टेट का आप टर्नओवर देखो, उस पर ढाई परसेंट सीजीएसटी, ढाई परसेंट एसजीएसटी लगा दो। लेकिन जब आप अदर सप्लायर्स में आओगे तो यहां पर आपको दिखाई देता है point five of turnover of taxable supplies of goods और सर्विसेज इन द स्टेट और यूनियन टेरिटरी। ठीक है, तो ट्रेडर्स के केस में जो आप परसेंटेज लगाते हो वो आप टोटल टर्नओवर पे नहीं लगाते हो, आप टैक्सेबल सप्लाईज की टर्नओवर पर लगाते हो। रेस्टोरेंट सर्विस में और मैन्युफैक्चरर में आपने टर्नओवर इन स्टेट पर लगा दिया। अब ये टर्नओवर इन स्टेट क्या है, ये कुछ भी हो सकता है। ठीक है, turnover in state, total turnover in state. लेकिन जब आप ट्रेडर्स के बारे में बात कर रहे हो तो यहां पर ये लोग कह रहे हैं point five percent of turnover of taxable supplies in the state. ठीक है, आइए क्वेश्चन देखो। Mister NISH10, a retailer who keeps no inventories, presents the following estimated information for the year. Purchases of goods 50 lakh रुपए, जीएसटी 5% है। Sales at fixed selling price inclusive of all taxes 60 lakh rupees है, जीएसटी का ये। ठीक है, देखो ये बड़ा सही क्वेश्चन है, इससे आपको क्लियर होंगी बहुत सारी चीजें। ठीक, अब क्या हुआ, मैं एक रिटेलर हूं, मैं एक रिटेलर हूं, मेरे पास कोई सामान नहीं रहता और मैं आपको ये बता रहा हूं मैं खरीदूंगा कितना सामान, 50 लाख रुपए का खरीद-, सामान खरीदूंगा, उस पर मुझे 5% जीएसटी तो पे करना ही पड़ेगा। ठीक है, पा-, 50 लाख का मैं खरीदूंगा, उस पर 5% मेरे को जीएसटी पे करना ही करना पड़ेगा।
सेल्स है fixed selling price inclusive of all taxes. तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये सेल एमआरपी पर है? ये सेल एमआरपी पर है तो 60 लाख रुपीस। अगर मैं नॉर्मली रजिस्टर्ड होऊँगा तो मैं इसका ब्रेकअप दिखा सकता हूं, क्योंकि मैं नॉर्मली हूं तो मैं टैक्स इनवॉइस पे करूँगा। जब आप unacademy पर Subscription लेते हो तो unacademy वाले, जब आप unacademy की वेबसाइट पर जाते हो तब तो आपको एक फिक्स्ड प्राइस दिखाई देता है, ठीक है, उसमें प्लस जीएसटी तो नहीं लिखा रहता है। unacademy पर जब आप Subscription लेते हो तो उसमें प्लस जीएसटी नहीं लिखा रहता, पर जब आप पेमेंट करते हो तो आपके इनवॉइस में अलग-अलग ब्रेकअप रहता है कि सर्विस की वैल्यू इतनी है प्लस 18% जीएसटी इतना है, ठीक है। आपकी इनवॉइस में आप देखोगे तो unacademy आपसे अलग से चार्ज नहीं कर रहा है, लेकिन क्योंकि unacademy नॉर्मली रजिस्टर्ड है तो वो ब्रेकअप करके दिखा पा रहा है। unacademy ब्रेकअप करके दिखा पा रहा है कि सर्विस वाला कंपोनेंट इतना है और जीएसटी वाला कंपोनेंट इतना है, क्योंकि Unacademy is normally registered, Unacademy is not registered under composition scheme, ठीक। तो सेल्स आपकी फिक्स सेलिंग प्राइस पर है 60 लाख रुपए। तो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन वाले जो भी बंदा होगा वो 60 लाख को ब्रेकअप करके दिखाएगा, लेकिन composition scheme वाला होगा बेचेगा वो भी 60 लाख पर ही, लेकिन क्या वो ब्रेकअप करके दिखा सकता है? नहीं, वो इस 60 लाख के ऊपर अपनी जेब से टैक्स पे करेगा, ठीक है, वो इस 60 लाख के ऊपर अपनी जेब से टैक्स पे करेगा। unacademy composition scheme में रजिस्टर्ड नहीं है तो सात लाख, साठ lakh inclusive of all taxes है, उस टैक्स को ही वो पे करेगा सरकार को। unacademy को अपनी जेब से अलग से कुछ पे करने की जरूरत नहीं है, ठीक। चलो क्या हुआ, discuss whether he should opt for composition scheme if composite tax is 1% of the turnover, तो 1% है। Expenses, uh, of keeping detailed statutory records required under GST laws will be one lakh twenty thousand per annum, which shall get reduced to 50,000 rupees if composition scheme is opted for. Other expenses are 3 lakh rupees per annum. चलो जी, बड़ी अच्छी बात है। इसने यहाँ पर बता दिया कि अगर आप डिटेल्ड स्टैट्यूटरी रिकॉर्ड्स रखते हो, नॉर्मल स्कीम में आपको बहुत, सब कुछ बहुत सारे रिकॉर्ड्स वगैरह रखने होते हैं, <clears throat> तो उसका साल भर का खर्चा 1,20,000 रुपए का आएगा। लेकिन अगर आप composition scheme में जाते हो तो ये खर्चा कम होकर 50,000 रुपए हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपके सारे एक्सपेंसेस 3 लाख रुपए पर एनम के हैं, तो ये 3 लाख रुपए के अगर बाकी सारे एक्सपेंसेस हैं तो ये तो एज इट इज रहेंगे, ठीक है। अब आपको करना क्या है, अब आपको बस ये बताना है कि ये composition scheme में इसको जाना चाहिए या इसको composition scheme में नहीं जाना चाहिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं सेल्स। सेल्स कितना कर रहा है, ये 60 लाख रुपए की करेगा। अगर नॉर्मल स्कीम में हुआ तो 60 लाख रुपए की सेल्स हुई, नॉर्मल स्कीम में हुआ 60 लाख रुपए की स्केल, सेल हुई, composition scheme में हुआ तब भी 60 लाख रुपए की सेल हुई, ठीक। अगर नॉर्मल स्कीम में हुआ तो आपको रिवर्स कैलकुलेशन करके जीएसटी के का अमाउंट निकालना पड़ेगा। जीएसटी कितना है, 5% का जीएसटी है, ठीक है। मतलब x plus point five of x is equal to 60 lakh rupees, ठीक है। तो x कितना आएगा, 60 lakh rupees divided by 1.05, Sixty lakh rupees divided by 1.05. This is the value of service. This is the value of service. M plus 60 lakhs minus MRC is equal to 285,714. 285,714. This is the value of GST. 285,714. 285,714. ठीक है, तो जीएसटी कितना है? 285,714। नॉर्मली रजिस्टर्ड बंदे को 285,714 सरकार को जमा करना है। तो इसके लिए इनकम कितनी हुई? इसके लिए इतनी इनकम कितनी हुई? इसके लिए इनकम हो गई ये वाला ना, यही तो है 57 14 286, 57 14 286, 57 14 280। ठीक है, composition scheme वाला जो है वो कस्टमर से 60 ही चार्ज करेगा, बस इनवॉइस में अलग से दिखाएगा नहीं कि देखो 57 14 286 इसके लिए, 285 714 जीएसटी के लिए, लेकिन कस्टमर से तो वो 60 लाख रुपीस ही चार्ज करेगा। लेकिन इसको अपने आप से जीएसटी इस पे कितना पे करना पड़ेगा? इसको इस पे अपने आप से अपनी जेब से 1% का जीएसटी पे करना पड़ जाएगा। ठीक है, तो 1% कितना होता है इसका, दो जीरो हटा दो, 60,000 आएगा। तो अभी इसकी इनकम कितनी हुई? इसकी इनकम हुई 59,40,000। इसकी इनकम कितनी हो गई? 59,40,000 रुपीज इसकी इनकम हो गई। ठीक है, तो नॉर्मल स्कीम वाले की इनकम क्या हुई? 57 14 286। इसकी इनकम कितनी हो गई? 5940। इसकी इनकम हो गई 5940। ठीक है, अब आओ आगे देखते हैं। परचेजेस में 50 लाख रुपीस, परचेजेस में आपके प-, पचास, अ, वो आया, 50 लाख रुपए आया। परचेजेस में आपका 50 लाख रुपए आया। ठीक है, अब क्या जीएसटी आपकी कॉस्ट होगी नॉर्मल स्कीम वालों के लिए? परचेज करते समय जो 5% का जीएसटी पे करना है, परचेज करते समय जो 5% का जीएसटी पे करना है, सुनना, 50 लाख रुपए पर 5% का जो जीएसटी पे करना है 2.5 लाख रुपए। क्या नॉर्मल स्कीम वालों के लिए is this a cost? No, this is not a cost. Why? क्योंकि वो 285,714 में से 250 का क्रेडिट ले लेंगे। ठीक है, 285,714 जो ये सरकार को पे करेंगे तो 250 का क्रेडिट ले लेंगे। तो परचेज करते समय जो जीएसटी पे कर रहा है क्या उसके लिए ये कॉस्ट है? नहीं, उसके लिए कोई कॉस्ट नहीं है। तो यहां पर तो कॉस्ट आपकी नहीं आई। ठीक है, लेकिन क्या composition वाला, composition scheme वाला क्रेडिट ले सकता है? नहीं, composition scheme वाला क्रेडिट नहीं ले सकता। तो composition scheme वाले ने अगर 50 लाख रुपए का सामान खरीदा तो उस पर 2.5 लाख रुपए इसको जीएसटी पे करना जो होगा वो उसका क्रेडिट तो मिल नहीं सकता। तो क्या composition scheme वाले के लिए जीएसटी पे करना एक कॉस्ट है? हाँ, कॉस्ट है। ठीक है, रिकॉर्ड्स मेंटेन करने की कॉस्ट नॉर्मल स्कीम में 1,20,000 और composition scheme में 50,000, अदर एक्सपेंसेस 3 लाख 3 लाख। ठीक, टोटल कॉस्ट कितनी आई आइए देखते हैं।
तो पचास लाख प्लस एक लाख बीस हजार प्लस तीन लाख, इसकी टोटल कॉस्ट आई फिफ्टी फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक, इसकी टोटल कॉस्ट कितनी आई? पचास लाख प्लस ढाई लाख प्लस पचास हजार प्लस तीन लाख, कितना? फिफ्टी सिक्स लाख। ठीक, अच्छा अब इनकम कितनी? Fifty seven fourteen two eighty six, fifty seven fourteen two eighty six minus fifty four lakh twenty thousand, two ninety four two eighty six. ठीक, इधर fifty nine forty minus fifty six कितना आता है? थ्री लाख फोर्टी, क्या आ जाता है? थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड। तो इस केस में इसको क्या लेना चाहिए? इस केस में इसको नॉर्मल स्कीम में जाना चाहिए, composition में जाना चाहिए? इसको composition में जाना चाहिए क्योंकि तीन लाख चालीस हजार रुपए डेफिनेटली इससे तो ज्यादा है। ठीक है, ऑलराइट। ठंड लगने लग गई भाई, जैकेट पहन के आ गया मैं। हाँ जी, तो आ, हम लोग ये composition scheme हम लोगों ने गुड्स वाला देखा। अब इसमें क्या होता है कि ये composition scheme, जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि पहले प्राइमरीली गुड्स प्रोवाइडर्स के लिए ही बनी थी, गुड्स के सप्लायर्स के लिए ही बनी थी। तो इसमें यह था कि अगर आप गुड्स की सप्लाई कर रहे हो तो आप साथ ही साथ सर्विस की सप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, ये था कि आप गुड्स की सप्लाई अगर कर रहे हो तो आप साथ साथ सर्विस की सप्लाई नहीं कर सकते except for one, and that was what, that was restaurant service. ठीक है, तो रेस्टोरेंट सर्विस है तो रेस्टोरेंट सर्विस आप कर सकते हो, रेस्टोरेंट सर्विस के अलावा आप कोई और सर्विस नहीं कर सकते। लेकिन यहां पर बोला गया कि आप थोड़ी बहुत कोई भी और सर्विस अगर चाहो तो वो प्रोवाइड कर सकते हो। अब वो थोड़ी बहुत की लिमिट क्या है, मतलब how do you define थोड़ी बहुत, वो हम लोग यहाँ पर अभी पढ़ने जा रहे हैं। तो restrictions on supplier of service, suppliers of service, आओ देखते हैं। तो the composition scheme is primarily only for suppliers of goods and restaurant services. ठीक है, However, composition suppliers are permitted to supply services other than restaurant services up to a specified marginal value in the year opting for composition. ठीक है, तो जिस साल आपने composition के लिए ऑप्ट किया उस साल आप स्पेसिफाइड मार्जिनल वैल्यू, थोड़ा बहुत सर्विस आप कर सकते हो। तो please note that a composition supplier doesn't have the option to go both ways, that is pay tax on part of supplies of composition scheme and on the other supplies of normal scheme. तब आप ऐसा नहीं कर सकते कि अगर आपने जैसे मन में आता है ना कि चलो ठीक है यार सर्विस के लिए composition scheme अगर नहीं भी है तो एक काम करते हैं ना, जितना मेरा गुड्स वाला धंधा है उसको मैं composition scheme में रजिस्टर करा लेता हूँ और जो मेरा सर्विसेज वाला धंधा है उसको मैं नॉर्मल स्कीम में रजिस्ट्रेशन करा लूंगा। तो ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपने एक पैन के बेसिस पर रजिस्ट्रेशन कराया है तो आप या तो composition में रहोगे या तो आप नॉर्मल में रहोगे। ठीक, The composition supplier who is either a manufacturer or a restaurant service provider or a trader of goods, मतलब वही composition वाले ये तीन, may supply some other services up to a specified marginal value, और वो marginal value क्या है? Higher of the following. Higher of the following में 10% of the turnover in state or union territory और 5 लाख रुपीस। तो 10% और 5 lakh rupees whichever is higher, इतनी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हो। ठीक, आइए सर सबसे पहले हम लोग ये क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। तो देखो बात करते हैं, Tolaram is engaged in the supply of goods, his aggregate turnover in the preceding financial year is 110 lakh. ठीक है, 110 लाख है, 1.5 करोड़ से कम है, तो फिर ये बहुत आराम से composition scheme के लिए एलिजिबल है। Is he eligible for composition scheme? Yes. If yes, can he supply services other than restaurant services? तो other than restaurant services कर तो सकता है, but only up to a specified marginal value. ठीक, if yes, is there any limit to such supply of services? Yes, limit तो है। ठीक, if yes, calculate up to what value can Tolaram engage in supply of services other than restaurant services. ठीक है, तो अभी इसकी टर्नओवर कितनी है? 110 लाख है, तो या तो इसका 10% या फिर 5 लाख रुपए, which ever is higher. तो इसका 10% कितना होगा? 11 लाख रुपए। इसका 10% 11 लाख है, 11 लाख या 5 लाख which ever is higher, तो 11 लाख रुपए तक की ये सर्विसेज को सप्लाई कर सकता। ठीक, आओ देखो मई 2018 का question. Messrs NISH10 and Company is a partnership firm of interior decorators and also running a ready-made garment showroom. Turnover of the showroom was 130 lakh and receipts of the interior decorator services was 22 lakh in the preceding financial year. With reference to the provisions of, uh, CGST Act 2017, examine whether the firm can opt for composition scheme. ठीक, आओ देखते हैं। A registered person whose aggregate turnover in the preceding financial year does not exceed 1.5 crore rupees will be eligible to opt for payment of tax under the composition scheme. However, this limit is 75 lakh rupees in case of these 8 states. In the present case, the aggregate turnover of Messrs NISH10 and Company exceeds 1.5 crore rupees. कैसे? क्योंकि 130 लाख इसका है और 22 लाख इसका है, तो 152 लाख हो गया। तो 1 lakh, uh, one, uh, 130 lakhs from showroom plus 22 lakh receipts of interior decorator services. Therefore, the firm is not eligible for composition scheme. Will your answer change if the turnover in the showroom was 120 lakh and receipts of the interior decorator service was 22 lakh in the preceding financial year? ठीक है, तो आप देखते हैं इसमें क्या हो जाएगा। क्या ये 120 लाख, 120 लाख प्लस 22 लाख कितना आता है? 120 लाख प्लस 22 लाख 142 लाख आता है, 142 लाख आता है। ठीक है, अब टोटल टर्नओवर कितनी हुई? 142 लाख, which is less than 1.5 crore rupees, तो composition के लिए एलिजिबल है। लेकिन यहाँ पर ये दो दो चीजें हो रही हैं, एक तो रेडीमेड गारमेंट शोरूम भी है और उसके बाद ये सर्विसेज भी हैं, इंटीरियर डेकोरेटिव सर्विसेज भी हैं। अगर आप composition scheme में रजिस्टर्ड हो तो आप सर्विसेज सिर्फ स्पेसिफाइड मार्जिनल वैल्यू तक ही सप्लाई कर सकते हो, और वो कितनी होती है?
टेन परसेंट ऑफ टर्नओवर या फिर five lakh rupees whichever is higher. तो टेन परसेंट ऑफ वन फोर्टी टू कितना होता है, फोर्टीन पॉइंट टू लैक्स, या फिर five lakh rupees whichever is higher. तो फोर्टीन पॉइंट टू लाख रुपीज तक की सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड कर सकते हैं। पर ये कर कितने की रहे, ये बाईस लाख रुपए तक की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या ये composition scheme के लिए एलिजिबल होंगे? तो ये composition scheme के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। <coughs> ये composition scheme के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। Also discuss whether it is possible for Messrs Nishchay and company to opt for composition scheme only for showroom. तो नहीं, ये भी नहीं है, ऐसा नहीं कर सकते आप कि सिर्फ शोरूम के लिए आपने वो कर लिया और, अ, इंटीरियर डेकोरेटर सर्विसेज के लिए आपने नॉर्मल स्कीम में रजिस्ट्रेशन, ऐसा आप नहीं कर सकते, ठीक है। अब अगला ये वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको आप लोग अपने आप से कर लेना। हम लोग आ जाते हैं meaning of turnover in state या टर्नओवर ऑफ यूनियन टेरिटरी पे, ठीक है। तो एग्जैक्टली बिल्कुल वैसा सही हो जाता है जैसा आपने composition scheme के समय जब एग्रीगेट टर्नओवर किया था, तो एग्रीगेट टर्नओवर करते समय जो जो चीजें हम लोगों ने इंक्लूड की थी एग्जैक्टली वही चीजें टर्नओवर इन स्टेट में भी आएँगी। एग्रीगेट टर्नओवर करते समय जो जो चीजें हम लोगों ने एक्सक्लूड की थी एग्जैक्टली वही चीजें आपकी उधर भी आएँगी, ठीक है। अच्छा अब सुनो, इसमें एक चीज है, इसमें एक चीज ये है, एग्रीगेट टर्नओवर में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर किसी का बिजनेस फर्स्ट अप्रैल 2022 से स्टार्ट होता है, किसी का बिजनेस फर्स्ट अप्रैल 2022 से स्टार्ट होता है और सपोज थर्टीएथ जून तक, उस समय मैंने कोई और एग्जांपल लिया था, अभी थोड़ी देर पहले कोई और एग्जांपल लिया था, यहाँ पर मैं कोई और एग्जांपल ले रहा हूँ, अलग फिगर्स ले रहा हूँ। तो थर्टीएथ जून 2022 तक अगर वो 40 लाख रुपए, अगर वो 40 लाख रुपए की टर्नओवर हो जाती है, ठीक है, तो एग्रीगेट टर्नओवर में ये 40 लाख रुपए इंक्लूड किया जाएगा क्या? हाँ, एग्रीगेट टर्नओवर काउंट करते समय ये 40 लाख रुपए भी इंक्लूड किया जाएगा, लेकिन टर्नओवर इन स्टेट कैलकुलेट करते समय ये 40 लाख इंक्लूड नहीं किया जाएगा, ठीक है। टर्नओवर इन स्टेट कैलकुलेट करते समय ये 40 लाख रुपए इंक्लूड नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? बड़ा सिंपल सा लॉजिक है उसका। अगर मान लो turnover in state, turnover in state क्या है? टर्नओवर इन स्टेट वो वाली वैल्यू है जिसके ऊपर composition सप्लायर को जीएसटी पे करना होता है। एग्रीगेट टर्नओवर क्या है? एग्रीगेट टर्नओवर वो वाली वैल्यू है जिसके बेसिस पर यह डिसाइड किया जाता है कि आप composition सप्लाई में आने के लिए एलिजिबल हो भी या नहीं हो, ठीक है। अगर आपकी एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ से नीचे है तभी आप composition सप्लाई में आने के लिए एलिजिबल हो। अब आपकी एलिजिबिलिटी हो गई, अब देखा जाएगा कि आपको टैक्स किस पर पे करना है, तो आपको टैक्स पे करना होता है टर्नओवर इन स्टेट के ऊपर। Now what is turnover in state? देखो एग्रीगेट टर्नओवर एलिजिबिलिटी काउंट करते समय हमने इस 40 लाख को कंसिडर किया, हमने इस 40 लाख को कंसिडर किया, लेकिन अगर हम टर्नओवर इन स्टेट को काउंट करते समय भी इस 40 लाख को इंक्लूड कर देंगे, इसका मतलब पता है क्या हो जाएगा? 40 लाख के बाद आप रजिस्टर हो पाए, ठीक है, पर आपको टैक्स इस 40 लाख पर भी पे करना पड़ गया, तो ये तो गलत बात है, ठीक है।
40 लाख तक आपको रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं थी, आपने 40 लाख जैसे ही क्रॉस किया आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया। अब रजिस्ट्रेशन कराते समय आपने composition scheme में रजिस्ट्रेशन करा लिया, आपको साफ-साफ लग रहा है कि यार 1.5 करोड़ कहीं पहुंचेगा, 40 लाख क्रॉस हुई लिमिट, तो अब मैं रजिस्ट्रेशन करा लेता हूं और मैं composition scheme में रजिस्ट्रेशन करा लेता हूं। आपने composition scheme में रजिस्ट्रेशन करा लिया, ठीक है। अब आपकी साल भर की टर्नओवर, साल भर की टर्नओवर मतलब फर्स्ट अप्रैल से थर्टीएथ मार्च, फर्स्ट अप्रैल से thirtieth March, thirty first March, sorry, first April से थर्टी फर्स्ट मार्च तक की टर्नओवर आपकी हुई सपोज एक करोड़ चालीस लाख रुपए हुई, सपोज एक करोड़ चालीस लाख रुपए हुई, ठीक है। तो क्या आप टैक्स इस पूरे एक करोड़ चालीस लाख पर भरोगे? द आंसर इज नो, क्योंकि 40 लाख तक तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए ही लायबल नहीं थे, 40 लाख तक तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए ही लायबल नहीं थे, और ये सिर्फ उस साल है जिस साल आपका बिजनेस स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अगले साल से तो आप हर पैसे पर जीएसटी दोगे, लेकिन इस साल आपका बिजनेस स्टार्ट हुआ तो 40 लाख के टर्नओवर तक तो आप जीएसटी के लिए रजिस्ट्रेशन के लिए ही लायबल नहीं थे, तो उस पर भी अगर सरकार टैक्स ले लेगी तो कितना गलत हो जाएगा। तो turnover in state is that value जिसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट किया जाता है। तो क्या इसमें एक लाख, एक करोड़ चालीस लाख आएगा? नहीं, इसमें 40 लाख हटा देंगे और सरकार आपसे टैक्स लेगी सिर्फ 1 करोड़ रुपए पर, ठीक है। तो एग्रीगेट टर्नओवर और turnover in state exactly same है, बस फर्क इतना है एग्रीगेट टर्नओवर में आप ये 40 लाख रुपए इंक्लूड करते हो, ठीक है, आप एग्रीगेट टर्नओवर में ये 40 लाख रुपए को भी कंसिडर करते हो just to see whether he is eligible to opt for composition scheme और नॉट। लेकिन टैक्स पेमेंट के समय आप टैक्स पे करते हो किस पर? एग्रीगेट टर्नओवर पर नहीं, आप टर्नओवर इन स्टेट पर टैक्स पे करते हो। टर्नओवर इन स्टेट में अगर आपका बिजनेस इसी साल शुरू हुआ है तो हम वो 40 लाख तक आप पे कोई टैक्स नहीं लेंगे, 40 लाख तक वैसे भी कोई टैक्स नहीं है, ठीक, बस यही चीज है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। हाँ, अब ये वाली चीज आप अपने आप से पढ़ सकते हो, इसमें और कुछ भी नहीं है, मैंने आपको सब समझा दिया। अच्छा, अ, उसके बाद what happens when turnover exceeds 1.5 crore या 75 लाख। तो जैसे ही टर्नओवर आपका एक्सीड होता है 1.5 करोड़, तो जितना भी एक्सेस होता है, सपोज 1 करोड़ 60 लाख हो गया, तो 1 करोड़ 50 लाख तक आप composition scheme में दोगे, उसके ऊपर का जो 10 लाख है उस पर आपको रेगुलर स्कीम में टैक्स पे करना होगा, ठीक। तो इसको भी आप लोग पढ़ सकते हो। आइए आपकी दुकान वाला क्वेश्चन करते हैं, या आपकी दुकान वाला क्वेश्चन बड़ा सही है, ठीक है, इससे बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी और उसके बाद आगे वाली जितनी भी चीजें होंगी वो आप अपने आप से कर सकते हो। देखो, Messrs NISH10 open a retail shop, आपकी दुकान, in Janta market Jaipur Rajasthan on 1 April 2020। तो इसी साल से अपना स्टार्ट हुआ है business. He opted to pay tax under section 10(1 of the CGST Act 2017 in the said financial year. 10(1 क्या हो गया? Composition.
The aggregate turnover of the retail shop for the quarter ending 30th June 2022 was 40 lakh rupees. तो पहले तीन महीनों में 40 लाख की टर्नओवर हो गई, right. Further, for the half year ending 30th September 22, the turnover reached 85 lakh rupees. तो फर्स्ट अप्रैल से थर्टीएथ सितंबर तक की टर्नओवर क्या हो गई, 85 लाख रुपीस हो गया, राइट। तो सुनो, फर्स्ट अप्रैल से थर्टीएथ जून तक quarter, quarter ending thirtieth June is 40 lakh rupees. उसके बाद ये नहीं लिखा है कि नेक्स्ट क्वार्टर 85 हुआ, उसके बाद लिखा है कि for the half year ending thirty first, uh, thirtieth September, मतलब फर्स्ट अप्रैल से थर्टीएथ सितंबर तक 85 लाख रुपीस हो गया। तो सिर्फ जुलाई अगस्त सितंबर में कितना हुआ होगा, 45 लाख। अप्रैल मई जून में कितना हो गया, 40 लाख। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर कितना हो गया, 85 लाख। तो जुलाई अगस्त सितंबर कितना हो गया, 45 लाख, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है। आपकी दुकान recorded a rapid growth and the turnover reached 150 lakh rupees by the end of December 22 and 165 lakh rupees by the end of January 22. Determine the total tax liability of Aapki Dukaan. Messrs NISH10 has duly complied with the provisions of GST laws. Normal rate of tax in respect of goods sold in the shop is 12%. तो नॉर्मल रेट कितना है? नॉर्मल रेट 12% है और composition rate, composition rate is 1%, ठीक है। तो अब देखो अब क्या होगा, 40 लाख फर्स्ट जो थर्टीएथ जून तक 40 लाख का टर्नओवर है। अभी से ही आपने बिजनेस स्टार्ट किया है तो थर्टीएथ जून तक जो आपके 40 लाख का है तब तक तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल ही नहीं हो। और अगर आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल नहीं हो तो क्या आपको जीएसटी पे करना होगा? आपको कोई जीएसटी नहीं पे करना होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वार्टर में क्यूमुलेटिव टर्नओवर कितना हुआ, 40 लाख रुपए। टर्नओवर क्वार्टर का टर्नओवर कितना हो गया, 40 लाख रुपए। आपको कुछ जीएसटी पे करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद सेकेंड क्वार्टर में क्यूमुलेटिव टर्नओवर कितना, cumulative turnover is 85 lakh rupees. Cumulative में क्यों बोल रहा हूं, क्यूमुलेटिव इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि पूरे हाफ ईयर का दिया हुआ है। <coughs> तो सिर्फ इसका कितना हो गया, 85 माइनस 40, तो 45 लाख, ठीक है। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, 6 महीने का 85 लाख, तो जून का पहले 3 महीने का 40 हटा दो। अब इस 45 लाख रुपीस पर कितना आएगा, 1% के रेट से जीएसटी दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी 1.5 करोड़ की लिमिट क्रॉस नहीं हुई है, ठीक है। तो 40 लाख तक, पहले 40 लाख पर कोई टैक्स नहीं, क्योंकि ये आपका year of starting of business है, ठीक है। तो पहले 40 लाख तक कोई टैक्स नहीं, इस 40 के ऊपर <clears throat> 1.5 करोड़ तक 1%, 1.5 करोड़ के ऊपर 12%। तो इसका कितना आएगा, ये 45,000 आ जाएगा, ठीक। उसके बाद 1.5 करोड़ पहुंच गई ती-, अ, दिसंबर तक सेल, दिसंबर तक सेल 1.5 करोड़ पहुंच गई, तो 1.5 करोड़ माइनस पैंतालीस इज पैंसठ, इसका 1% इज 65,000। और उसके बाद जनवरी एंड तक वन, अ, कितने पहुंच गई थी, 165 पहुंच गई थी जनवरी एंड तक, ये 165 पहुंच गई थी से 165 by the end of January, ठीक है। तो वन लाख, वन करोड़ सिक्सटी फाइव लाख, वन करोड़ सिक्सटी फाइव, तो, अ, इसमें से माइनस कर दो वन लाख फिफ्टी, वन करोड़ फिफ्टी लाख, तो कितना 15 लाख। अब इस 15 लाख पर 12% से आपको टैक्स देना होगा।
कितना आता है? एक लाख अस्सी हजार plus forty five thousand plus sixty five, कितना? दो, दो लाख, ये आ गया आपका दो लाख नब्बे हजार। ठीक है, बाकी क्वेश्चन नाइन आप अपने आप से कर सकते हैं, इसका सॉल्यूशन आपको मैं दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर टेन आप अपने आप से कर सकते हैं। कहाँ रहा क्वेश्चन नंबर टेन? अच्छा है ही नहीं क्वेश्चन, चलो ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। अब आओ बात करते हैं हम लोग persons not eligible to opt for composition scheme. जो लोग composition scheme के लिए एलिजिबल नहीं है, who are not eligible to opt, कौन कौन से? Supplier of services other than restaurant services, ठीक है, ये सेक्शन टेन सबसेक्शन वन में these people are not eligible for composition scheme, ठीक है। Supplier of services other than restaurant services के रेस्टोरेंट सर्विसेज के अलावा आप अगर कोई और सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो आप composition scheme के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते, right. Supplier of goods और services which are not taxable under CGST act, obviously जो नॉन टैक्सेबल गुड्स हैं उनके लिए क्या ही लोगे। And inter state supplier of goods और सर्विसेज, अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट में डाल रहे हो, जा रहे हो, गुड्स बेच रहे हो तो फिर नहीं। Person supplying goods or services through an electronic commerce operator who is required to collect tax at source under section 52। तो ये आप ca फाइनल में पढ़ोगे, अभी इंटरमीडिएट के लिए उतना नहीं है, बस इतना याद रख लो कि अगर आप किसी एक ऐसे इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू, अ, अपने गुड्स को सप्लाई कर रहे हो who is liable to collect tax at source, तो फिर उस पर composition scheme नहीं लगेगा। Manufacturer of certain notified goods, अब ये सर्टन नोटिफाइड गुड्स कौन कौन से हैं इन पर अभी हम लोग बात करेंगे। कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन, ठीक है। तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया था, जैसे यहाँ पर दिवाली दशहरा वगैरह में शिल्प मेला लगता है तो राजस्थान से, गुजरात से, अलग-अलग टाइप, अलग-अलग स्टेट से लोग आते हैं, उनका यहाँ पर कोई प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है, लेकिन बीच में आके थोड़े से टाइम के लिए वो अपनी, अ, सप्लाईज देते हैं, तो वो हो गए casual taxable person. Non resident taxable person मतलब जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है लेकिन फिर भी वो इंडिया में टैक्सेबल सप्लाईज कर रहा है, ठीक। अब आ जाओ बात करते हैं इस पर, manufacturer of certain notified goods. Manufacturer of certain notified goods कौन कौन से गुड्स हैं? तो बड़े सिंपल से गुड्स हैं, ice cream and other edible ice whether not containing cocoa, pan masala, aerated water, ठीक है, all goods that is tobacco and manufactured, uh, uh, tobacco substitutes, fly ash bricks और fly ash aggregate with 90% और more fly ash content, fly ash blocks, actually अब इसको चेंज करना होगा, मैं आपके नोट्स में चेंज करके दे दूंगा। ये फ्लाई ऐश ब्रिक्स और fly ash aggregate with 90% और मोर हट चुका है, ये बस फ्लाई ऐश एग्रीगेट रह गया ये, ठीक है, सिंपल है ये, फ्लाई ऐश ब्रिक्स और fly ash aggregate, fly ash blocks, ठीक है। अब ये 90% वाला नहीं रहा, ठीक है, मुझे तो यही याद आ रहा है, 90% वाला अब ये है नहीं, बाकी हम लोग देख लेते हैं। हम्म, ये देखो Fly ash bricks, fly ash aggregates, fly ash blocks, ठीक है। तो अब ये 90% वाला नहीं रहा, मैं आप लोगों के, आप लोगों ने जो नोट्स डाउनलोड किए होंगे उसमें ये हट चुका होगा, ठीक है। तो fly ash bricks, fly ash aggregates and fly ash blocks, बाकी सारे नोट्स आपके अपडेटेड हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक। उसके बाद ब्रिक्स और फॉसिल मील्स और similar siliceous earths, building bricks, earthen और रूफिंग टाइल्स, ठीक। The last four points have been added with effect from 1 April 2022, लेकिन ये जो 1 2 3 4 ये 1 अप्रैल 2022 से तो आए थे, लेकिन ये विद 90% और मोर ऑफ फ्लाई ऐश कंटेंट ये कैंसिल आउट कर दिया गया, ठीक है, ये कैंसिल आउट कर दिया गया है। अब देखो मैं आपको इसको याद करने का तरीका बताता हूँ। इसको याद करने का तरीका बड़ा सिंपल है। आप एक काम करो, आप इमेजिन करो एक बिल्डिंग बन रही है, आप इमेजिन करो एक बिल्डिंग बन रही है, बिल्डिंग बन रही है, वहां पर मजदूर लोग काम कर रहे हैं, वहां मजदूर लोग काम कर रहे हैं। बिल्डिंग बनाने के लिए क्या चाहिए होगा? बिल्डिंग बनाने में आप करते क्या हो? दीवारें बनाते हो, जमीन बनाते हो, छत बनाते हो, ठीक है। तो आपको क्या चाहिए होगा? अर्थ की और रूफ की टाइल्स चाहिए होंगी, ठीक है। आपको ब्रिक्स चाहिए होंगी, तो फ्लाई ऐश ब्रिक्स, ये bricks of fossil meals, building bricks, आपको ब्रिक्स चाहिए होंगी, आपको टाइल्स चाहिए होंगी। तीन टाइप की ब्रिक्स हैं आपके पास, तीन टाइप की ब्रिक्स हैं, fly ash bricks, bricks of fossil meals और बिल्डिंग ब्रिक्स। अब ये अंदर क्या क्या है उसके अंदर आपको जाने की जरूरत नहीं है कि एग्जैक्टली क्या होता है ये, एग्जैक्टली क्या होता है, ये सब आपको करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर कोई ऐसा मैन्युफैक्चरर, मतलब आप इमेजिन करो कोई मजदूर है, अब मजदूर क्या कर रहे हैं, मजदूर बिल्डिंग बना रहे हैं। अब मजदूर जब बिल्डिंग बनाएंगे तो उनको क्या चाहिए होगा? टाइल्स वगैरह चाहिए होंगे, फ्लोर्स पर, रूफ पर टाइल्स लगाने के लिए चाहिए होगा, ठीक है। और आप, और वहां पर ब्रिक्स वगैरह चाहिए होंगे, पहले ब्रिक्स से बिल्डिंग बनेगी तभी तो उसके ऊपर टाइल्स लगेंगे। तो ब्रिक्स में तीन टाइप के आ गए, ये फॉसिल आ गए और फ्लाई ऐश आ गए और अर्दन रूफ टाइल्स वगैरह, ये सारे के सारे ब्रिक्स वगैरह आ गए, बिल्डिंग ब्रिक्स आ गए, ठीक है। अब ये लोग जब मजदूर काम करते करते थक जाएंगे तो उनको ब्रेक चाहिए होगा, तो ब्रेक के लिए ये tobacco and manufactured tobacco substitutes खाएंगे, ठीक है, बीड़ी पियेंगे, पान मसाला लगातार खाते रहेंगे, टोबैको हो गया। बिल्डिंग बनकर जब कंप्लीट हो जाएगी तो वहां पर अमीर लोग रहेंगे। क्या अमीर लोग ये तंबाकू वंबाकू खाएंगे? अमीर लोग ये तंबाकू नहीं खाएंगे। अमीर लोग क्या खाएंगे? वहां पर आइसक्रीम खाएंगे, एडिबल आइस खाएंगे और एरिएटेड वाटर कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, ठीक है। और ये मजदूर लोग क्या करेंगे? मजदूर लोग ये तंबाकू खाएंगे और पान मसाला खाएंगे। मजदूर लोग तंबाकू खाएंगे, पान मसाला खाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप ये याद रख सकते हो। बाकी प्लीज कोई ऑफेंड मत हो जाना कि इसको ऐसे बोला उसको वैसे बोला। कई सारे जो अमीर लोग होते हैं वो भी खूब बीड़ी वीड़ी पीते हैं, ठीक है, और जो गरीब लोग होते हैं वो भी खूब कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पीते हैं, कोई ऐसी चीज नहीं है। लेकिन ये वाली चीज जो मैंने आपको बताई ये सिर्फ याद रखने के पॉइंट ऑफ व्यू से बताई है, ठीक है। ये जितनी भी चीजें हैं ये सिर्फ आपको याद रखने के पॉइंट ऑफ व्यू से बताई है, तो प्लीज कोई ऑफेंड मत होना। बस इसको इस तरह से याद रख लो, बिल्डिंग बन रही है, बिल्डिंग में मजदूर काम कर रहे हैं, मजदूर जब काम करेंगे तो ईंटा चाहिए होगा और टाइल्स चाहिए होंगी। तो ईंट तीन तरह की होती है, तो ईंट और टाइल्स ये सारी चीजें मजदूर लोग लगाएंगे। बीच में वो लोग ब्रेक लेंगे, ब्रेक के लिए वो पान मसाला चबाएंगे, पान मसाला के साथ साथ वो बीड़ी भी पियेंगे, और फिर जब बिल्डिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके अंदर जो लोग रहेंगे वो आइसक्रीम्स खाएंगे और कोल्ड ड्रिंक पियेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हो कि ये लोग इनएलिजिबल मैन्युफैक्चरर्स हो जाते हैं।
ठीक है, ये लोग इनएलिजिबल मैन्युफैक्चरर्स हो जाते हैं। उसके बाद ये कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट्स हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप इसको बस एक बार ऊपर से पढ़ लीजिएगा, इसको दोबारा से पढ़ना, पढ़ाने की हम लोगों को यहाँ पर जरूरत नहीं है, because all these points are already, we have already discuss these points. ठीक है, उसके बाद आती है आपकी composition scheme for services. ठीक है, तो पहले तो सेक्शन 10(1 था सिर्फ, पहले सिर्फ सेक्शन वन, अ, 10(1 था, 10(1 में ये बोल दिया गया था कि गुड्स के लिए ही है। उसके बाद एक सेक्शन 2A डाला गया, उसके बाद एक सेक्शन 2A डाला गया, इसने कहा कि चलो ठीक है सर्विसेज के लिए भी composition scheme हम अलाउ कर देते हैं। ठीक है, अभी तक सिर्फ गुड्स के लिए बात हो रही थी, अब इन लोगों ने कहा कि चलो ठीक है सर्विसेज के लिए भी अलाउ कर देते हैं। कैसे अलाउ किया आओ देखो। तो section 10(2A provides for composition scheme of suppliers of service. इन्होंने बड़ा सिंपल सा बोला है कि अगर आपकी सर्विस की टर्नओवर 50 लाख से कम है, गुड्स के केस में 1.5 करोड़ की लिमिट थी, स्पेशल स्टेट्स में 75 लाख था वो ठीक है, लेकिन गुड्स के केस में 1.5 करोड़ की लिमिट थी, 1.5 करोड़ से अगर कम है तब आप composition scheme के लिए अप्लाई कर सकते हो। सर्विस में ये 1.5 करोड़ की जगह 50 लाख कर दिया, अगर 50 लाख से कम है तभी आप composition scheme के लिए अप्लाई कर सकते हो, अगर 50 लाख से आपकी ज्यादा है तो आप composition scheme के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। गुड्स के केस में रेट क्या था, ट्रेडर्स और मैन्युफैक्चरर्स का एक एक परसेंट का था, रेस्टोरेंट सर्विसेज का 5% था। यहां पर सर्विसेज के केस में, बाकी सर्विसेज के केस में rate of composition GST is 6%, कितना है 6%। ठीक है, तो 10(2A provides for composition scheme for suppliers of service. A supplier of service other than a restaurant service may opt for a composition scheme if his aggregate turnover in the preceding financial year does not exceed 50 lakh rupees. Suppliers of service under composition scheme have to pay tax at 6%, 3% CGST, 3% SGST. Rest everything is the same as it is for supplier of goods. A supplier of service need not get himself registered if his aggregate turnover is less than or equal to 20 lakh rupees. तो ये इसके बारे में भी हम लोगों ने बात की थी कि अगर आप एक सप्लायर ऑफ सर्विस हो तो 20 लाख तक आपको रजिस्ट्रेशन की कोई जरूरत नहीं होती है, 20 लाख के ऊपर आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है। और अगर आप सप्लायर ऑफ गुड्स हो तो 40 लाख तक आपको रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं होती है, रजिस्ट्रेशन आपको 40 लाख के ऊपर कराना होता है। ठीक है, तो अब ये वाला क्वेश्चन, रुक जाओ मैं देखता हूं कौन सा क्वेश्चन आप लोगों को कराना है। हम्म, क्वेश्चन नंबर 10 आप लोग अपने आप से कर लोगे, क्वेश्चन नंबर 10 आप लोग अपने आप से कर लोगे। हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। ठीक है, हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। देखो जी, Chanchal started providing beauty and grooming services and inaugurated Care and Care Beauty Center in Janakpuri, Delhi on 1st April 2022. ठीक है, तो 1st April 2022 को इसने अपना स्टार्ट किया, right. He opted to pay tax under section 10(2A यानी composition scheme of services of the CGST Act 2017 in the said financial year. अच्छी बात है। Aggregate turnover of Care and Care Beauty Center for the quarter ending 30th June 2022 was 20 lakh rupees. तो पहले क्वार्टर में 20 लाख का टर्नओवर हुआ, 20 लाख तक रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है, लेकिन एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेट करते समय 20 लाख कंसिडर करेंगे, पर टैक्स पेमेंट के समय जब टर्नओवर इन स्टेट कैलकुलेट करेंगे तो क्या इस 20 लाख पर टैक्स दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा।
Further, for the half year ending 30th September 2022, the turnover reached 50 lakh rupees. Care and Care Beauty Center recorded a rapid growth and turnover reached 70 lakh rupees by the end of the October 22. Determine the total tax liability of Care and Care Beauty Center by the end of October 22. ठीक है? Care and Care Beauty Center wishes to opt for composition scheme under section 10.1 from the next financial year. You are required to advise whether it can do so. तो 10.1 तो गुड्स के लिए होता है, तो देखते हैं। ठीक, रेट ऑफ जीएसटी कितना है? रेट ऑफ जीएसटी इसमें आ जाता है आपका 18% से। रेट ऑफ जीएसटी आ जाता है यहाँ पर 18% से। तो लेट्स सी, तो पहले 20 लाख, पहले 20 लाख तक तो कुछ भी नहीं होगा। पहला जो 20 लाख है उस पर कुछ भी टैक्स नहीं दिया जाएगा। उसके बाद कितना हुआ? 20 lakh. Further for half year ending thirtieth September turnover reached 50 lakh. तो अब 30 लाख रुपीस पर composition scheme से, अ, जीएसटी पे करना होगा। ठीक, तो यह है 50 लाख, 30 लाख 6% के रेट से, तो 6% ऑफ 30 लाख कितना, सिक्स थ्री एटीन, एक लाख आठ अस्सी हजार। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्या हुआ, 70 लाख पहुंच गया, 70 लाख पहुंच गया। ठीक, तो 50 लाख के ऊपर कितना, 18% से जीएसटी पे करना होगा। तो 70 माइनस 30 कितना होता है, 40 लाख। 40 लाख का 18%, सॉरी 70 माइनस 30 छोड़ लेंगे, 70 माइनस 50 लेंगे ना, 50 के ऊपर 20 लाख, 20 लाख पर 18%, three lakh sixty thousand, one lakh eighty thousand plus three lakh sixty thousand, ये आया फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। ठीक है सर, ये आ गया आपका फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। इसी के साथ हमारा ये composition levy वाला जो चैप्टर है वो खत्म हो जाता है। जो सेक्शन 10 था वो आप लोग एक बार पढ़ सकते हो कि सेक्शन 10 में क्या-क्या था, मतलब ये लॉ था, उस लॉ को हम लोगों ने ब्रेक कर करके आराम आराम से पढ़ा है। तो ये पूरा का पूरा लंबा सा सेक्शन है, इसको आप लोग पढ़ सकते हो, आपको सब समझ में आ जाएगा। जो भी चीजें इसमें लिखी हुई हैं वो सब हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। Conditions and restrictions for composition levy आप सब लोगों को मालूम ही है कि, अ, अ, टैक्स इनवॉइस नहीं दे सकते वगैरह वगैरह, तो ये सारी चीजें भी सेम है, इनको भी आप लोग पढ़ सकते हो। Intimation for opt-, opting composition levy, अब ये वाली बात है कि composition levy आप करना चाहते हो, आप composition, अ, स्कीम में अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हो, ये आपको किस तरह से सरकार को बताना होगा। तो ये, ये वाला जो चीज है ये आप लोग पढ़ सकते हो, लेकिन मैं आपको टू सम अप से बता देता हूँ। सिंपल है, अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कराने जा रहे हो तो आप उसी समय बता दो कि मैं नॉर्मल स्कीम नहीं, मैं composition scheme में रजिस्ट्रेशन कराने जा रहा हूं, वही इंटीमेशन मान लिया जाएगा। दूसरा, अगर आप ने आपको उस समय नहीं पता था, आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया और उसके बाद आप चाहते हो कि नहीं अब मैं composition scheme में आऊं, तब भी आप आराम से composition scheme में करवा सकते हो, आपको एक, अ, एप्लीकेशन उस पर देनी होगी। ठीक है, ये हो गया वैलिडिटी ऑफ composition levy, तो ये हम लोगों को मालूम ही है वैलिडिटी कब तक रहेगी, डेढ़ करोड़ तक रहेगी या पचास लाख तक रहेगी या पचहत्तर लाख तक रहेगी, जैसा भी होगा। और बस इसके बाद आगे चीजें आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है, इसके बाद आगे की चीजें आप लोग पढ़ सकते हैं। And this completes our composition levy वाला चैप्टर, ठीक है। वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, जितने भी बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको आप लोग अपने आप से सॉल्व कर लीजिएगा। मैं आपको फटाफट से बता देता हूं आपको unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। तो आप unacademy की वेबसाइट पर आएंगे, unacademy की वेबसाइट पर आने के बाद आप स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप ca पर क्लिक करेंगे। ca पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये आएगा, आप CA Intermediate पर क्लिक कर दीजिएगा। मैंने गलती से फाउंडेशन पर क्लिक कर दिया, इंटरमीडिएट, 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 तो CA Intermediate आ जाओ भाई। हाँ, तो हम ca पर आए। ca पर आने के बाद इंटरमीडिएट पर क्लिक किया। CA Intermediate पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। यहाँ पर आप Subscription प्लान पर आएंगे। Subscription प्लान पर आने के बाद आप यहाँ गेट प्लस पर क्लिक करेंगे। गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप मेरा कोड डाल देंगे NISH10 और अप्लाई कर देंगे तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा, जो कि अभी on the date of recording, और आज ही है on the date of recording या सत्ताईस तारीख है, आज ही आपको ये शाम को दिखाया जाएगा। मैं सुबह भी सवा सात बजे इसकी रिकॉर्डिंग खत्म की है मैंने, तो ये आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, राइट। तो thank you so much everyone, please video को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको session कैसा लगा। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।